हेलो बच्चा लोग तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं क्लास नाइन के अध्याय छः को, और इस अध्याय का क्या नाम है? उत्तक। तो ये जो चैप्टर है बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है और बहुत ज़्यादा टफ भी हो सकता है उन बच्चों के लिए जिन्हें याद करना थोड़ा मुश्किल है। तो बेसिकली यदि तुम देखोगे इस चैप्टर में तो बहुत सारे चीज़ों को क्या करना है, याद करना है। यहाँ समझना कम है तुम्हें और याद ज़्यादा करना है, बहुत सारे चीज़ों को तुम्हें याद करना होगा बिल्कुल। तो ये चैप्टर है उत्तक। तो यहाँ पर इसके पहले हम लोगों ने कौन सा चैप्टर पढ़ा है बच्चों? हम लोगों ने पढ़ा है कोशिका, बिल्कुल जीवन की मौलिक इकाई यानी कोशिका। तो उसको भी जाकर के तुम पढ़ लो तो ये तुम्हें ज़्यादा समझ में आएगा। तो बच्चों थोड़ा सा एक फ्लो चार्ट हम लोग समझ लेते हैं, उसके बाद इस चैप्टर को हम लोग पढ़ेंगे। तो यहाँ थोड़ा सा मैं पढ़ भी देता हूँ, उसके बाद मैं इस फ्लो चार्ट को पढ़ा रहा हूँ तुम्हें। तो हमने पिछले अध्याय में पढ़ा है कि सभी जीवित प्राणी या पौधे कोशिकाओं के बने होते हैं। तो बच्चों हम लोगों ने पीछे चैप्टर में क्या पढ़ा था कि जितने भी जीवित प्राणी हैं या जितने भी जीवित पौधे हैं वो किस चीज़ से बने हैं? कोशिकाओं से, बिल्कुल। यानी कि कोशिका हम लोगों ने देखा था शरीर की रचनात्मक तथा क्रियात्मक इकाई होती है, ठीक है। तो एक कोशिक जीव में सभी मौलिक कार्य एक ही कोशिका द्वारा किए जाते हैं। जैसे कि उदाहरण में अमीबा का ले लो, तो अमीबा में देखोगे कि उसमें गति भी किसके द्वारा हो रहा है? एक ही कोशिका के द्वारा है। भोजन लेने की प्रक्रिया, उसको पचाने की प्रक्रिया उसी कोशिका से हो रही है। गैसीय आदान प्रदान भी उसी कोशिका से हो रहा है। उत्सर्जन की क्रिया भी उसी कोशिका से हो रहा है। तो यहाँ देख सकते हो जैसे कि अमीबा को मैंने बना दिया है, तो अमीबा क्या है? एक कोशिकीय जंतु है, यानी कि सिर्फ एक कोशिका का बना है और इसके शरीर के सारे फंक्शन, सारी क्रियाएं इसी एक कोशिका से हो रही हैं। इसका जीवन इसी एक कोशिका पे चल रहा है। इसी तरीके से यदि पैरामीशियम की बात करें तो वह भी क्या हो रहा है? एक ही कोशिकीय जीव है और उसी का उसका जीवन उसी कोशिका से पूरा चल रहा है। लेकिन अब यदि बात करें बहुकोशिकीय जीव की, जैसे कि हम लोग पेड़ पौधे, हम लोग क्या है? बहुकोशिकीय जीव हैं। हमारे शरीर में लाखों कोशिकाएं होती हैं और इनमें से अधिकतर कोशिकाएं कुछ विशिष्ट कार्यों को ही संपन्न करने में सक्षम होती है। तो यहीं से बात तुमको समझना है कि हमारा जो शरीर है वह एकदम सिंपल और सरल नहीं है। यहाँ पर अलग-अलग प्रकार की कोशिकाएं होती हैं जो अलग-अलग प्रकार के कार्य को करते हैं। जैसे कि उदाहरण के लिए यदि हम लोग ले लें यहाँ पर रक्त कोशिका को, तो इसका कार्य जो है वह क्या है, विशेष प्रकार का कार्य होगा कि ऑक्सीजन को क्या करना, जैसे रक्त कोशिका में हम लोगों ने आरबीसी को उदाहरण लिया, तो ये क्या करेगा, रक्त में ऑक्सीजन को एक जगह से दूसरे जगह पहुंचाएगा। इस तरीके से यदि हमने एक तंत्रिका कोशिका का उदाहरण लिया तो ये क्या करेगा, ये सूचनाओं को एक जगह से दूसरे जगह पहुंचाता है। यदि हम लोगों ने एक फैट सेल की बात की तो ये क्या करता है, ये फैट का क्या करता है, संचय करता है। तो ये तो दो तीन उदाहरण मैंने दिए, लेकिन जो बहुकोशिकीय जीव में होते हैं उनमें ऐसे बहुत अलग-अलग प्रकार के कोशिका होते हैं जो कि विशिष्ट कार्य को करते हैं। और ये सिंगल एक एक नहीं है, ये क्या होते हैं, समूह में होते हैं और समूह में होकर के विशेष कार्य को करते हैं और उसे ही क्या कहते हैं, ऊतक कहते हैं। तो ऊतक क्या है, ऊतक है कोशिकाओं का वैसा समूह जो एक विशिष्ट कार्य को ही अति दक्षता पूर्वक संपन्न करता है, ठीक है, तो उसे ही क्या कहते हैं, ऊतक कहते हैं। तो कोशिका क्या हो, ऊतक क्या होता है, कोशिका का समूह होता है जो कि एक विशिष्ट कार्य को करेगा, उसे हम लोग क्या कहते हैं, ऊतक कहते हैं। तो यही अब समझना है कि ये जो ऊतक है वो किससे बना है, कोशिका। तो बहुत सारे जब कोशिका एक तुम्हारा समूह में रहेंगे, किसमें रहेंगे, समूह में। अब बोलो समूह में क्यों रहेंगे, क्योंकि एक कोश एक आरबीसी थोड़े ना, बहुत सारे आरबीसी हैं। आरबीसी के साथ वहाँ डब्ल्यूबीसी भी रहेगा, ब्लड प्लेटलेट्स भी रहेगा। इसी तरीके से एक तंत्रिका कोशिका थोड़े ना, बहुत सारे तंत्रिका कोशिका हैं, तो ये समूह में रहते हैं। एक सिंगल तंत्रिका कोशिका नहीं है हमारे शरीर में, बहुत सारा तंत्रिका कोशिका है जो कि एक समूह में है। और जब ये समूह बनाता है, कोशिका जब समूह बनाएगा तो उसे ही क्या बोलेंगे, ऊतक हम लोग बोलेंगे, ठीक है। यानी कि कोशिका हो गया, क्या हो गया बच्चा लोग, कोशिका। कोशिका से ही क्या बन जाएगा, ऊतक बनेगा, ठीक है। कोशिका जब समूह में होगा तो उसी से क्या बनेगा, ऊतक। और यही ऊतक जो है अंग को बनाता है हमारे शरीर में, और यही जो अंग है वह अंग तंत्र को बनाता है, और फिर हमारा क्या बन जाता है, शरीर बन जाता है, ठीक है। अब ध्यान से सुनो जो मैं बता रहा हूं तुम्हें। तो तंत्रिका क्या हो गया, तंत्रिका एक इस तरीके से क्या हो गया, ये कोशिका हो गया, ये तंत्रिका क्या हो गया, एक कोशिका हो गया, ठीक है। ये देखो, ये तंत्रिका क्या हो गया, कोशिका।
ये तंत्रिका कोशिका हो गया। अब ये जो तंत्रिका कोशिका है ये कैसे रहेगा? जी हाँ, ये समूह में रहेगा और ये बना देगा तंत्रिका ऊतक बना देगा, तंत्रिका ऊतक बनाएगा। बिल्कुल। अब ये जो तंत्रिका ऊतक है ये अलग-अलग प्रकार के अंग बनाएगा। जैसे क्या बनाएगा? मस्तिष्क बनाएगा। तो मस्तिष्क क्या है? एक अंग है। मेरु रज्जु बनाएगा, रज्जु ये क्या है? एक अंग है। इस तरीके से अब ये जो अंग है ये बल्कि क्या बनेगा? तंत्रिका तंत्र बना देगा, तंत्रिका तंत्र। तो ये क्या हो गया? अंग तंत्र हो गया। और इस तरीके से तंत्रिका तंत्र हो गया, पाचन तंत्र हो गया, श्वसन तंत्र हो गया, बहुत सारे तंत्र आपस में मिलते हैं तो शरीर का क्या करते हैं? निर्माण करते हैं। अब समझ में आ गया तुम्हें कि ये हो गया कोशिका, और यही कोशिका जब आपस में मिलता है तो ऊतक का निर्माण करता है। तो हम लोग को यहीं तक पढ़ना है, यहीं पर पढ़ना है, ऊतक को पढ़ना है, विभिन्न प्रकार के ऊतक को हम लोगों को पढ़ना है। तो धीरे धीरे तुम्हें समझ में सब चीज आ जाएगा। तो ऊतक क्या तुमने समझा कि कोशिका होता है, उसका एक समूह बनेगा जो एक विशेष प्रकार के कार्य को करेगा। जैसे अब तंत्रिका ऊतक है वो क्या करेगा? वो क्या करेगा? सूचनाओं को एक जगह से दूसरे जगह संचारित करने में मदद करेगा, यही उसका विशेष काम हो गया। और तंत्रिका ऊतक किससे बना है? तो तंत्रिका कोशिका, जिसको न्यूरॉन के नाम से भी जानते हैं, ठीक है, उसी से बना हुआ है। तो ये लास्ट में पढ़ाओ, पढ़ाऊंगा पूरा डिटेल में। तो यही अब देखो बहुत सारे और एग्जाम्पल दिए हैं। तो मनुष्यों में पेशीय कोशिकाएं फैलती हैं और सिकुड़ती हैं। तो अब यहाँ कोशी पेशीय कोशिकाओं के बारे में बताया है। तो पेशीय कोशिकाएं क्या करेंगी? फैलेंगी और सिकुड़ेंगी, और उससे क्या होगा? गति होगा। तो यहाँ से एक एक छोटा छोटा क्वेश्चन तुम देख सकते हो कि पेशीय कोशिकाएं के फैलने और सिकुड़ने से हमारा शरीर में क्या होता है? गति होता है। तंत्रिका कोशिकाओं के बारे में बता ही दिया कि ये संदेशों का क्या करता है? एक जगह से दूसरी जगह वहन करता है। रक्त का बारे में बताएगा कि रक्त में जो विभिन्न प्रकार की कोशिकाएं हैं वो विभिन्न प्रकार के कार्य को करेंगी, लेकिन यहाँ सीधे रक्त का कार्य बताया है। तो रक्त क्या है? रक्त कोशिका नहीं है, बल्कि रक्त है ऊतक। आगे मैं पढ़ाऊंगा कि रक्त क्या है। रक्त को हम लोग ऊतक मानते हैं, कोशिका नहीं मानते हैं। यानी कि यानी कि यानी कि रक्त में विभिन्न प्रकार की कोशिकाएं होंगी। तो रक्त का काम क्या है यदि तुम्हें नहीं पता तो जान लो। ऑक्सीजन को एक जगह से दूसरे जगह ले जाएगा, भोजन, हार्मोन और अपशिष्ट पदार्थों का भी क्या करता है? वहन करता है। तो पौधों में वाहक नलियों से संबंधित कोशिकाएं भोजन और पानी को एक जगह से दूसरे जगह ले जाएंगी।
तो सिर्फ मनुष्यों में या जंतुओं में ही हम लोगों को नहीं ऊतक पढ़ना है, पौधों में भी ऊतक को पढ़ना है और वो आगे पूरा डिटेल में पढ़ाया जाएगा। अतः बहुकोशिक जीवों में श्रम विभाजन होता है। अब देखो तो बहुकोशिक जीवों का जो शरीर है उस शरीर में विभिन्न प्रकार के तंत्र लगे होंगे, विभिन्न प्रकार के अंग लगे होंगे जो कि अलग-अलग काम को कर रहे होंगे और इस कारण से उनका ऊतक भी अलग-अलग प्रकार का होगा, उनमें कोशिका भी क्या होगा, अलग-अलग प्रकार का होगा। अच्छा, और वो क्या करेगा, खास काम को करेगा, ऐसा नहीं कि वही सब काम कर रहा है। जैसे तंत्रिका कोशिका का काम है सूचनाओं को एक जगह से दूसरे जगह पहुंचाना। सूचना समझ रहे हो? देखो इसको क्लास में बहुत अच्छे से बेहतरीन ढंग से समझाया जाता है, ऐसे पढ़ा के ज़्यादा चीज़ समझ में नहीं आता, ये तो मैं भी जानता हूँ। तो जैसे तुम अभी पैर से टच करो, जम, जो भी चीज़ है नीचे पैर के नीचे टच करो, तुम्हें पता चल रहा है कि क्या है पैर के नीचे? तो कोई बोलेगा कि मेरे पैर के नीचे मुझे चप्पल महसूस हो रहा है, कोई बोलेगा पैर के नीचे मुझे सरफेस यानी कि ज़मीन पता चल रहा है, कोई बोलेगा कि मुझे पैर के नीचे ठंडक महसूस हो रहा है। तो जो महसूस हो रहा है वो तुम्हारे दिमाग तक, ब्रेन तक, मस्तिष्क तक कैसे पहुंच रहा है? तंत्रिका कोशिका के द्वारा पहुंच रहा है। तो देखा, ये सूचनाओं को एक जगह से दूसरे जगह पहुंचाता है। तो क्या ये ऑक्सीजन को भी एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाएगा? बिल्कुल नहीं, इसका काम ही नहीं है ऑक्सीजन को पहुंचाना। ऑक्सीजन को पहुंचाने का काम किसका है? लाल रक्त कणिकाओं का काम है। तो क्या लाल रक्त कणिकाएं सूचनाओं को एक जगह से दूसरे पहुंचाएंगी? बिल्कुल नहीं, इनका विशेष काम है। जैसे कि तुम्हारे विद्यालय में बच्चों का क्या काम है? पढ़ना। पियून का क्या काम है? साफ सफाई करना। टीचर का क्या काम है? पढ़ाना। प्रिंसिपल का क्या काम है? देखभाल करना। अब मान लो कभी तुमने ऐसा देखा है कि बच्चे जाकर के पूरा साफ सफाई करेंगे झाड़ू लेकर के, और पियून आके क्लास में पढ़ेगा, और मास्टर साहब क्या करेंगे, जा कर के तुम्हारा प्रिंसिपल के चेयर पे बैठे रहेंगे और प्रिंसिपल फिर झाड़ू लगाएगा। ऐसा देखा है? नहीं। इसी को कहते हैं कार्य विभाजन। क्या बोलते हैं? कार्य विभाजन। यहाँ पर कार्य का विभाजन किया है, यानी कि जो बच्चा है उसका काम ही है पढ़ना, जो शिक्षक है उसका काम ही है पढ़ाना, जो तुम्हारा पियून है उसका काम ही है साफ सफाई करना। यही होता है कार्य विभाजन। तो हमारे शरीर, कार्य विभाजन या श्रम विभाजन दोनों कह सकते हैं। तो हमारे शरीर में भी ये श्रम विभाजन एकदम साफा साफ दिखेगा, यानी कि जिसका जो काम है वही करेगा, कोई दूसर का नहीं कर सकता है। जी हाँ, यही आंख के काम है कि देखना, तो आंख से आप भोजन खाने नहीं लगिएगा।
इस तरीके से जीभ का, का क्या काम है? टेस्ट करना कोई चीज़ का। जैसे कि तुमको यदि मिर्चा टेस्ट करना है तो जीभ से टेस्ट करोगे, उसको तुम आंख में घुसा घुसा कर टेस्ट नहीं कर सकते हो, समझ गए? इसी तरीके से हमारे शरीर में कोशिकाओं का भी एकदम खासम खास काम है, ऊतकों का भी खासम खास काम है। इसी को कहते हैं श्रम विभाजन। शरीर के अंदर ऐसी कोशिकाएं जो एक तरह के कार्य को संपन्न करने में दक्ष होती है, सदैव वो एक समूह में रहता है, वह उसका अलग ग्रुप है और वो एक ही प्रकार के काम करेगा और इसको ऊतक कहते हैं, समझ गए ना? इससे ज्ञात होता है कि शरीर के अंदर एक निश्चित कार्य एक निश्चित स्थान पर कोशिकाओं के एक विशिष्ट समूह द्वारा संपन्न किया। भैया ये कितनी बार लिखिएगा, कितनी बार लिखिएगा, पागल समझे मुझको, नहीं बुझा रहा है कि कोशिकाओं का एक समूह होगा जो कि एक ही काम को करेगा, एक ही जगह रहेगा, ठीक है। अब समझ गए, बीस बार मत पढ़ाइए एक चीज हुआ। कोशिकाओं का यह संभव यार कितना बार पढ़ाएगा, इसको कहते हैं ऊतक, कितनी बार मैं पढ़ाऊं। ये ऊतक अधिकतम दक्षता के साथ कार्य कर सकने के लिए एक विशिष्ट क्रम में व्यवस्थित होते हैं। रक्त, फ्लोएम तथा पेशी ऊतक के उदाहरण है। अब रक्त क्या है, मैंने भी तुमको पढ़ाया कि यह ऊतक है, ऊतक। फ्लोएम आगे पढ़ाएंगे, पेशी ऊतक, इन सब को पढ़ाया जाएगा। तो एकदम कमर कस लो, सब चीज़ को पढ़ना तो बिल्कुल नहीं है यहाँ पर, ज़्यादा से ज़्यादा याद करना है। जितना ज़्यादा इस चैप्टर को याद करिएगा ना, उतना ही ज़्यादा आप तेज होइएगा। नहीं तो एकदम महान चैप्टर है ये, महान, बहुत टफ चैप्टर है। वे कोशिकाएं जो आकृति में एक समान होती है तथा किसी कार्य को एक साथ संपन्न करती हैं, समूह में एक ऊतक का निर्माण करती हैं, ठीक है। तो बस यही हो गया कि कोशिकाओं का समूह रहेगा। अब क्या एक ही प्रकार के कोशिका, एक ही प्रकार की कोशिका होती है ऊतक में? तो अभी तक तो हमने समझा कि हाँ एक ही प्रकार की कोशिका होती है, लेकिन कुछ ऊतक ऐसे होते हैं जिसमें अलग-अलग प्रकार के अलग-अलग प्रकार की कोशिकाएं भी पाई जाएंगी, तो वो भी हम लोग देखेंगे। अब चलो, अब यहाँ तक क्या समझ में आ गया ना? बिल्कुल आया होगा। अब नहीं आया होगा तो भैया हम ये मैं क्या कर सकता हूँ, मैं तुम्हारा क्लास में तो नहीं पढ़ाता हूँ। यदि मैं तुम्हारे क्लास में पढ़ाता तो ऐसा पढ़ा देता, ऐसा पढ़ा देता तो पूरा दिमाग में घुस जाता। लेकिन भाई इंटरनेट पर तो ऐसा ही पढ़ा जाता है, मतलब तुमको साठ परसेंट सत्तर परसेंट जरूर समझ में आ जाएगा। सौ प्रतिशत समझना है ना तो मुझे अपने क्लास में बुलाइए, एकदम झकास पढ़ा देंगे। अब देखिए, क्या पौधे और जंतु एक ही तरह के ऊतकों से बने होते हैं? तो आइए हम विभिन्न ऊतकों की संरचना, अच्छा तो प्लांट होता है और हम लोग जंतु होते हैं, तो पौधे और जंतु में अंतर है कि नहीं है? बिल्कुल अंतर है, बहुत सारे अंतर है।
तो हमारा जो शरीर है वह एक जगह स्थिर नहीं होता है, और लेकिन पौधे का शरीर क्या होता है, एक जगह स्थिर होता है। अब वो जो पौधा है बेचारा एक जगह स्थिर है तो उसको धूप है, धूल है, पानी है, हवा है, सबको बर्दाश्त करना है। लेकिन हमारा शरीर ऐसे फिक्स थोड़े ना है। हमारा शरीर क्या हो रहा है, ये घुमंतु है, जहाँ धूप धूल ये सब देखेगा तो जाकर कहीं क्या हो सकता है, छुप सकता है। तो हमारा शरीर जो है पौधों की तुलना में क्या है, बहुत अलग होता है। और इसी तरीके से हम लोग यह भी आगे देखेंगे कि पौधों के शरीर में ज़्यादातर यहाँ पर क्या ज़रूरत होता है, उनको ये सुरक्षात्मक कार्य ज़रूरत होते हैं कि उनका जो शरीर है वो बचा रहे, और इसी कारण से इनके शरीर में ज़्यादा से ज़्यादा मृत सेल भी पाए जाते हैं, मृत कोशिका इसमें बहुत ज़्यादा पाया जाएगा। लेकिन हमारे शरीर में ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा मृत कोशिका हमारे शरीर में नहीं पाया जाता है। और पौधों का जो पौधों का जो शरीर होगा, जो उनका बॉडी होगा, उनको ज़्यादा मैकेनिकल सपोर्ट चाहिए, उनको ज़्यादा स्ट्रेंथ, ताकत चाहिए ताकि वो सब चीज़ों को झेल सकें। लेकिन हमारे लिए वैसा नहीं, हमारा बॉडी थोड़ा अलग है पेड़ पौधों से। इस कारण से हम लोगों का ऊतक भी क्या है, अलग-अलग है। अरे भाई, हम लोगों का कोशिका ही जब अलग है तो ऊतक तो अलग-अलग प्रकार का ही होगा ना, इसमें समझना क्या है, ज़्यादा दिमाग लगाना है क्या? तो आइए हम विभिन्न ऊतकों की संरचनाओं तथा उनके कार्यों की तुलना करें। तो ये तुमको, यही तो तुमको मेन पढ़ना है, ठीक है। क्या पौधों और जंतुओं की संरचनाएं समान होती हैं? नहीं होती हैं, अभी तो पढ़ाया। क्या दोनों समरूप कार्य करते हैं? बिल्कुल नहीं करते हैं। तो दोनों में स्पष्ट अंतर होता है एकदम। तो पौधे स्थिर होते हैं, वे गति नहीं करते हैं, चूँकि उन्हें सीधा खड़ा होना होता है, अतः उनमें बड़ी मात्रा में सहारा प्रदान करने वाले ऊतक होते हैं। यही वाला मैं बोल रहा था कि उनको सपोर्ट करने वाले, यानी कि पहला क्या हो गया कि सहारा देने वाले बहुत सारे ऊतक उसमें पाए जाएंगे जो कि जंतुओं में नहीं है। ये सहारा प्रदान करने वाले ऊतक प्रायः मृत कोशिकाओं के बने होते हैं। तो दूसरा होगा कि इसमें मृत कोशिकाओं की संख्या क्या होती है, ज़्यादा होती है। दूसरी ओर जंतु भोजन, साथी और आश्रय की खोज में इधर उधर विचरण करते हैं। तुम अभी साथी मत खोजना, तुम अभी पढ़ाई पर ध्यान देना। अब यहाँ लिख दिया कि साथी खोजने के लिए भटकते हैं, तो आप भी मत भटकने लगिएगा, ठीक है। तो ये पौधे पौधों की अपेक्षा ऊर्जा का अधिक उपभोग करते हैं। जंतुओं के अधिकांश ऊतक जीवित होते हैं। तो अब यहाँ भी देखो, तीसरा भी देख सकते हो कि यहाँ पर ऊर्जा का ये कम उपभोग करते हैं। ऊर्जा का उपभोग क्या करते हैं, कम। तो ये तीसरा अंतर यदि करना लगो कि पौधों के ऊतक और जंतुओं के ऊतक में क्या अंतर होगा, यानी कि पौधों का ऊतक नहीं बोलेंगे, शारीरिक क्रिया और जंतुओं के शारीरिक क्रिया में क्या अंतर होगा जिसके कारण उसके ऊतक में अंतर आता है। तो पौधों का जो जितना भी ऊतक होता है वो सहारा देने के लिए, जितना भी नहीं यार, बहुत सारे ऊतक होते हैं जो कि उसको सहारा देते हैं। थोड़ा वर्ड को पकड़ो तो गड़बड़ हो जाए कभी एक आध वर्ड इधर उधर ना, तो उसको समझा करो, अपना दिमाग है कि नहीं है। पौधों में जो ऊतक होते हैं वो लगभग, अरे लगभग फिर से मुझे से ऐसा वर्ड निकल रहा है, बहुत सारे ऊतक मृत होते हैं, बहुत सारे में सब नहीं, काफ़ी ऊतक मृत भी होते हैं। इनमें ऊर्जा का खपत क्या होता है, कम होता है। इस तरीके से इसका अंतर कर सकते हो कि उनके ऊतक और हमारे ऊतक में क्या अंतर है, उनके शरीर के बनावट में जो ऊतक होते हैं और हमारे शरीर के बनावट में जो ऊतक होते हैं उसमें क्या अंतर है। जंतु और पौधों के बीच उनकी वृद्धि के प्रतिरूप एक और विभिन्नता है। पौधों की वृद्धि कुछ क्षेत्रों तक ही सीमित होती है, जबकि जंतुओं में ऐसा नहीं होता है। अब देखो, पौधों में जो ऊतक है, अरे वृद्धि है, वो एक विशेष क्षेत्र में होगा जो कि आगे पढ़ोगे। जैसे यहाँ लंबाई में वृद्धि होगा, चौड़ाई में इधर वृद्धि होगा, ठीक है, लेकिन जंतुओं में ऐसा नहीं होता है। पौधों के कुछ ऊतक जीवन पर भर विभाजित होते हैं। अब देखो पौधों, यहाँ भी लिख सकते हो कि इसका जो ऊतक है वो कुछ ऊतक जीवन भर विभाजित करता है, लेकिन जंतुओं में ऐसा नहीं होता है। ऊतकों की विभाजन क्षमता के आधार पर ही पौधों के ऊतक को वर्गीकृत किया जाता है। अब यहीं से आगे हमारा पौधों के ऊतकों का वर्गीकरण, जो कि आगे हम लोग देखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखोगे ऊतकों के विभाजन के आधार पर पौधों में दो प्रकार के ऊतक पाए जाएंगे। एक को कहेंगे हम लोग विभाज्योतक तथा दूसरे को क्या कहेंगे, अस्थाई ऊतक। तो यही तुमको सबसे पहला याद करना है। तो विभाज्योतक क्या होते हैं? पौधों में कुछ ऐसे ऊतक होते हैं जो जीवन भर विभाजित होते रहते हैं, उनको हम लोग क्या कहते हैं, विभाज्योतक कहते हैं। और जब ये विभाजन की क्षमता खो देंगे तो ये अस्थाई ऊतक का निर्माण करते हैं। तो आगे हम लोग देखते हैं ऊतकों की ऊतकों की विभाजन क्षमता के आधार पर ही पौधों के पौधों के ऊतक, पादप ऊतकों का वर्गीकरण किया जाता है। तो ये बहुत अच्छे से आपको पढ़ना भी है और इसमें एग्जाम में क्वेश्चन भी आएगा। तो ऊतकों के विभाजन के आधार पर, मतलब कि वहां पर उसका विभाजन हो रहा है कि नहीं हो रहा है, यानी कि विभाजन क्षमता के आधार पर पादप ऊतक को कितने भागों में विभाजित किया गया है, यही है आपका क्वेश्चन। तो इसका उत्तर है दो भागों में। पहले को कहते हैं विभाज्योतक और दूसरे को क्या कहते हैं, अस्थायी ऊतक। तो यही आपका पहला क्वेश्चन होगा कि बताइए विभाज्योतक और अस्थायी ऊतक में क्या अंतर है। और यदि हम लोग पादप ऊतक पढ़ेंगे, पादप ऊतक, तो इसी प्रकार से दो भागों में इसको हम लोग बांट करके वर्गीकरण करके भी पढ़ेंगे कि पादप ऊतक दो प्रकार के होते हैं। पहला को कहेंगे विभाज्योतक और दूसरा को कहेंगे अस्थायी ऊतक। फिर अस्थायी ऊतक में भी दो भाग पढ़ेंगे, पहले को कहेंगे सरल अस्थायी ऊतक और दूसरे को क्या कहेंगे, जटिल अस्थायी ऊतक। फिर सरल अस्थायी ऊतक तीन प्रकार के होंगे, पैरेन्काइमा, कॉलिनकाइमा और फिर स्क्लेरेन्काइमा। देखो कितना भारी भारी नाम आ रहा है, उसको याद करना होगा। फिर जटिल अस्थायी ऊतक भी हमारा दो प्रकार का होगा, पहला होगा जाइलम, दूसरा क्या हो जाएगा, फ्लोएम। ठीक है, इस तरीके से देखा तुमने। और फिर विभाज्योतक को हम लोग अलग अलग प्रकार से इसका भी अभी भी क्या कहते हैं उसको, यस, क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे। जैसे कि हम लोग पढ़ेंगे शीर्षस्थ विभाज्योतक, पार्श्व विभाज्योतक, ठीक है, और क्या पढ़ेंगे हम लोग, अंतर्विष्ट विभाज्योतक। तो इस तरीके से देखा पादप ऊतक को किस तरीके से हम लोग विभाजित करके पढ़ेंगे। तो विभाज्योतक के बारे में जानेंगे, स्थायी ऊतक के बारे में जानेंगे, विभाज्योतक के सभी प्रकारों को पढ़ेंगे। अस्थायी ऊतक में सरल अस्थायी ऊतक, जटिल अस्थायी ऊतक क्या है उसके बारे में पढ़ेंगे। सरल अस्थायी ऊतक में पैरेन्काइमा, कॉलेनकाइमा, स्क्लेरेन्काइमा सब के बारे में पांच पांच लाइन पढ़ेंगे। फिर जटिल अस्थायी ऊतक में जाइलम और फ्लोएम के बारे में पढ़ेंगे। तो देखा, एक तरीके से मैंने तुम्हें शुरू में ही वर्गीकरण सिखा दिया है। तो यहाँ पर थोड़ा सा सीख लेते हैं। तो विभाज्योतक किसे कहते हैं, तो पादप ऊतक में कुछ ऊतक ऐसे होते हैं जिसमें विभाजन की क्षमता होती है, यानी कि उसमें कोशिका विभाजित होता है, विभाजन होने की, विभाजित होने की क्षमता होती है, उसे हम लोग क्या कहते हैं, उसे हम लोग कहते हैं विभाज्योतक। और जहाँ पर जब विभाज्योतक अपना जो विभाजन की क्षमता खो देता है तो वह बनता है स्थायी ऊतक, यानी कि अस्थायी ऊतक में विभाजन की क्षमता नहीं होती है। ठीक है, ये हो गया पहला अंतर। तो आगे चल के और अंतर को हम लोग देखें कि यह भी प्रश्न आएगा तुम्हारा कि विभाज्योतक और अस्थायी ऊतक में अंतर करिए, तो दो तीन अंतर वहां पर हम लोग कर सकते हैं। तो पादप का देखा कितना अच्छा से मैंने समझा दिया। अब जो हर एक क्लासिफिकेशन वर्गीकरण के नाम मैंने पढ़ा है उसको एकदम याद कर लेना है, ठीक है। इसलिए मैंने बताया कि ये जो चैप्टर है इसमें बहुत सारे चीज़ों को याद करना है, जितना ज़्यादा याद होगा उतना मजबूत ये चैप्टर होगा। अब देखो जंतुओं की बात करें तो जंतुओं में कोशिका वृद्धि अधिक एक रूप होती है, अतः जंतुओं में विभाज्य तथा अविभाज्य क्षेत्रों की कोई निश्चित सीमा नहीं होती है। यानी कि पादप की तरह जंतुओं में इस तरीके के ऊतक नहीं होंगे। अंगों और अंग तंत्रों का संरचनात्मक संगठन जटिल पौधों की अपेक्षा जटिल जंतुओं में अति विशिष्ट तथा सीमित होते हैं। यह मूल अंतर जीवधारियों के दो महत्वपूर्ण समूहों के जीवन यापन के विभिन्न तरीकों को दर्शाता है। तो दो महत्वपूर्ण समूह कौन हो गए? एक हो गया पादप और दूसरा क्या हो गया? जंतु। तो पादप का जो तुम्हारा उत्तक होगा वह जंतुओं से क्या होगा? काफी अलग होगा, क्योंकि पादप का जो संरचना संरचना है और जो जंतुओं का संरचना उसमें काफी क्या होगा? विभिन्नता पाया जाएगा। तो यहाँ से कोई क्वेश्चन नहीं, कोई क्वेश्चन नहीं है। विशेषकर इनके भोजन करने की प्रक्रिया में संरचनात्मक संगठन एक ओर पौधों को के गतिहीन अस्तित्व तथा दूसरी ओर जंतुओं के प्रचलन के लिए अंगतंत्रों के विकास हेतु विभिन्न प्रकार से अनुकूलित होते हैं। तो देखोगे पौधों का संरचनात्मक जो संगठन है उनके बॉडी का, वो उनको ज़्यादा से ज़्यादा क्या करेगा? सुरक्षा प्रदान करेगा। वो एक ही जगह रहेंगे और एक ही जगह टिक करके भोजन को लेंगे और सारे ऋतुओं को क्या करेंगे? झेलेंगे। लेकिन जंतुओं में ऐसा बात नहीं है। वे क्या करते हैं? एक जगह से दूसरे जगह जाते हैं, यानी कि वो प्रचलन करते हैं, गति करते हैं और उसके लिए उनके अंग तंत्रों के विकास हेतु विभिन्न प्रकार के अनुकूलन उनमें पाए जाते हैं। तो जंतुओं में, अलग-अलग जंतुओं में विशेष प्रकार के अनुकूलन भी देखने को मिलेंगे, क्योंकि ये अलग-अलग वातावरण में भी रहते हैं। वहाँ पर इनका अंग और अंग तंत्र भी अलग-अलग प्रकार से विकसित होता है। जैसे एक छोटा सा उदाहरण लीजिए, अब बताया जाएगा आपको त्वचा क्या है। तो त्वचा क्या है? एक अंग है। क्या है? त्वचा क्या है? अंग है। ठीक है, त्वचा अंग है ना, तो त्वचा क्या है? अंग है। तो जो तुम्हारा आ, जो मान लो कि भालू है, ध्रुवीय भालू है, ठीक है, पोलर बेयर जिसको कहेंगे, और हम लोग हैं, तो क्या हम लोगों की त्वचा में अंतर होगा मनुष्य और पोलर बेयर में? बिल्कुल होगा। उनका त्वचा इस तरीके से बना हुआ है कि उनके शरीर को क्या करे, वह ठंड से बचाए। उनका त्वचा में बहुत सारा फर होगा, लेकिन हमारा त्वचा उस तरीके का नहीं होगा। और ये जो है वह भी क्या है, विशेष ऊतक से बना होता है, ये आगे पढ़ोगे। जटिल जंतुओं तथा पौधों के संदर्भ में अब हम ऊतकों की अवधारणा के बारे में विस्तृत रूप से पढ़ेंगे। तो अब एकदम आ गया पादप ऊतक, और पादप ऊतक में सबसे पहला क्या पढ़ना है, विभाज्योतक। ठीक है, तो जान ही रहे हो तुम लोग कि विभाज्योतक क्या है। वैसे ऊतक जिनमें, जिनमें क्या हो रहा है बताओ, या सेल डिवीजन हो रहा है, या बोलेंगे जिसमें विभाजन हो रहा है, वह क्या है, विभाज्योतक है। तो पौधों में वृद्धि कुछ निश्चित क्षेत्रों में ही होती है, ऐसे विभाजित ऊतकों के उन भागों में पाए जाने के कारण होती है। तो ये बात याद रखना है। अब पौधों में जो वृद्धि होती है वो खास क्षेत्र में होता है और इस कारण से उनमें जो विभिन्न भाग होते हैं उनमें खास खास क्षेत्र में एकदम स्पेशलाइज्ड ऊतक पाए जाते हैं, जो कि उसके वृद्धि को क्या करते हैं, बढ़ाते हैं। तो स्थान के आधार पर आप देख सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर आप देखो ये विभाज्योतक मैंने तीन प्रकार के पढ़ाए हैं। पहला क्या है, शीर्षस्थ विभाज्योतक, दूसरा है अंतर्विष्ट विभाज्योतक और तीसरा क्या है, पार्श्व विभाज्योतक। तो मैंने क्या बताया, पौधों में जो वृद्धि होती है वो खास खास जगहों में पाए जाने वाले विशिष्ट ऊतकों के द्वारा होती है। जैसे कि देखो, यदि पौधों में लंबाई में वृद्धि होना है तो उसके लिए शीर्षस्थ विभाज्योतक होता है, जो कि सिर्फ और सिर्फ उसके लंबाई को क्या करेगा, बढ़ाएगा, इसके चौड़ाई को नहीं बढ़ाएगा। ठीक है, यानी कि पौधा लंबा हो रहा है तो लंबा होने के लिए क्या चाहिए, शीर्षस्थ विभाज्योतक, जो कि एक विशेष स्थान पर है। ये देखो इसके टिप पर है, तो इसका जो स्टेम का टिप है, मतलब कि इसका जो तना का जो टिप है, यानी ये जो छोर है, और इसका जो जड़ का जो छोर है, वहां पर ये क्या पाया जाएगा, विभाज्यो, शीर्षस्थ विभाज्योतक पाया जाएगा, जो कि इसके लंबाई में क्या करेगा, वृद्धि करेगा। लेकिन भाई पौधे सिर्फ पतले पतले होते हैं क्या, मोटे मोटे भी तो होते हैं, एकदम बहुत मोटे मोटे होते हैं। तो उनके मोटाई को कौन बढ़ाता है, तो उनके मोटाई को बढ़ाता है, जी हाँ बिल्कुल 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 सही है, ये है पार्श्व विभाज्योतक। देखो ये पार्श्व विभाज्योतक है जिसे हम लोग कैम्बियम के नाम से भी जानते हैं। ये क्या करेगा, ये करेगा तुम्हारा इसका मोटाई में वृद्धि, यानी ये इसको मोटा करेगा। तो स्पेशल हो गया कि नहीं हो गया, बिल्कुल हो गया स्पेशल। इसी के साथ ये तुम्हारा यहाँ पर देख सकते हो इंटरनोड का वृद्धि में, यहाँ देखो बीच बीच में ये जो विभाज अंतर्विष्ट विभाज्योतक है वो मदद करते हैं। तो इस तरीके से जो विभाज्योतक हम लोगों ने पढ़ा, हम लोगों ने क्या पढ़ा? पादप में पहला हो गया तुम्हारा विभाज्योतक और दूसरा क्या हो गया? अस्थायी ऊतक। तो ये विभाज्योतक कितने प्रकार का हो गया? तीन, पहला, दूसरा और तीसरा। और अस्थायी ऊतक भी आगे पढ़ें कितने प्रकार का हो जाएगा? दो, एक होगा सरल अस्थायी ऊतक और दूसरा क्या होगा? जटिल अस्थायी ऊतक। सरल अस्थायी ऊतक भी पढ़ेंगे तीन प्रकार का, पैरेन्काइमा, कॉलेनकाइमा, स्क्लेरेन्काइमा, ठीक है। और इस तरीके से जटिल ऊतक भी पढ़ेंगे दो प्रकार का, एक होगा जाइलम, दूसरा क्या होगा? फ्लोएम। और विभाजक तीन प्रकार का हम लोगों ने पढ़ा। पहला क्या हुआ? पहला हो गया शीर्षस्थ विभाज्योतक, दूसरा अंतर्विष्ट विभाज्योतक और तीसरा क्या हो गया? पार्श्व विभाज्योतक। अब समझ में आ रहा है ना तुम लोगों को? तो यहाँ पर ये विभाज्योतक एकदम स्पेशलाइज्ड जगह, मतलब खास जगह पाया जाता है, बिल्कुल। क्या इसका खास काम होता है? बिल्कुल। तो वही सब यहाँ लिखा हुआ है, तो यहाँ देखो लिखा हुआ है, ऐसे ऊतकों को विभाज्योतक मेरिस्टेमेटिक tissue कहा जाता है। ये विभाज्योतक किसी भाग में स्थित होते हैं। किस भाग में स्थित हैं? विभाज्योतक की उपस्थिति वाले क्षेत्रों के आधार पर इन्हें शीर्षस्थ, जिसे कि हम लोग, और दूसरा क्या हो गया? पार्श्व, और तीसरा क्या हो गया? अंतर्विष्ट में वर्गीकृत किया जाता है। तो कहाँ पर है, क्या काम है? तो स्थिति के अनुसार, स्थिति के अनुसार विभाज्योतक को हम लोग तीन भागों में बांटते हैं। तो क्या विभाज्योतक को और अलग-अलग तरीके से बांटा जाता है? अरे हाँ जी हाँ, लेकिन वो यहाँ पर नहीं पढ़ना है। यहाँ पर विभाज्योतक केवल स्थिति के आधार पर आपको पढ़ लेना है। स्थिति के आधार पर तीन भागों में इसको बांटा जाता है और और हम लोगों को यहाँ पढ़ना उढ़ना नहीं है। तो समझ गया। अब विभाज्योतक के द्वारा तैयार नई कोशिकाएं प्रारंभ में विभाज्योतक की तरह होती हैं, लेकिन जैसे ही ये बढ़ती हैं और परिपक्व होती हैं, इनके गुणों में धीरे-धीरे परिवर्तन होता है और ये एक दूसरे ऊतकों के घटकों के रूप में विभाजित हो जाती हैं। यानी ये शुरू में क्या होता है, ये इसमें सेल डिवीजन होगा, कोशिका विभाजन होगा और उसके बाद धीरे-धीरे परिपक्व होते जाएगा और फिर जिस रूप में बदलना है वो बदल भी जाएगा। तो ये हो गया शीर्षस्थ विभाज्योतक, अंतर्विष्ट विभाज्योतक और पार्श्व विभाज्योतक। तो अब देखो प्ररोह के शीर्षस्थ, प्ररोह मतलब क्या हो गया? सूट हो गया, ये सूट, और मूल मतलब क्या हो गया? रूट। सूट माने समझ रहे हो कि ये तना वाला हो गया, तना को ही प्ररोह कहेंगे। तो आगे देख सकते हो प्ररोह के शीर्षस्थ विभाज्योतक जड़ों एवं तनों की वृद्धि वाले भागों में विद्यमान रहते हैं। तो ये शीर्षस्थ विभाज्योतक कहाँ विद्यमान रहेंगे? तो मैंने बताया था जड़ों में, जड़ों के, जड़ों में कहीं भी, जड़ों के टिप पर, यहाँ पर, और तनों के वृद्धि वाले भाग में विद्यमान रहते हैं, जहाँ उनकी वृद्धि हो रही होती है। ऐसा नहीं कि कहीं भी विद्यमान है, वृद्धि वाले भाग में क्या होगा? विद्यमान होगा, यानी कि टिप पर, तथा वह इनकी लंबाई में वृद्धि करता है एवं क्या करता है? उसके लंबाई में वृद्धि करेगा। तो ये सब शीर्षस्थ विभाज्योतक का क्या हो गया? गुण हो गया। तो पहला क्या हो गया? शीर्षस्थ विभाज्योतक कहाँ पाया जाएगा? तो ये जड़ों तथा तनों की वृद्धि वाले भागों में पाया जाएगा। दूसरा कहाँ इसका क्या काम है? तो इसका काम है लंबाई में वृद्धि करना। ये डायरेक्ट क्वेश्चन में पूछेगा तो आप आंसर कर दीजिएगा। अब देखो दूसरा, दूसरा है तुम्हारा पार्श्व विभाज्योतक। तो तने की परिधि या मूल में वृद्धि पार्श्व विभाज्योतक कैम्बियम के कारण होता है। तो तुम देखोगे जैसे बरगद का पेड़ देखोगे तो उसका तना क्या होता है? एकदम मोटा मोटा होता है। तो खाली तना ही मोटा मोटा होता है, जड़ भी एकदम मोटा मोटा होता है। तो जड़ भी मोटा मोटा होता है, तना भी मोटा मोटा होता है। तो भाई उसको कौन इस तरीके से मोटाई इसको प्रदान करता है? तो इसका आंसर है कि इसको मोटाई कौन प्रदान करता है? कैम्बियम नामक, कैम्बियम नामक ऊतक। तो कैम्बियम क्या करेगा? इसकी मोटाई को प्रदान करेगा, ठीक है। तो इस तरीके से इसका जो मोटाई में वृद्धि हो रहा है वह किसके द्वारा हो रहा है? कैम्बियम के द्वारा हो रहा है, याद रखिएगा। और इसी को हम लोग क्या बोलते हैं? पार्श्व विभाज्योतक। तो दो दो बात यहाँ पर हम लोगों ने समझ लिया। अंतर्विष्ट विभाज्योतक कुछ पौधों में पर्व संधियों के पास पाए जाते हैं। इंटरनोड मैंने बताया था ना, इंटरनोड इस तरीके से वही क्या है? पर्व संधि। जैसे ये देखो, ये हो गया नोड है ना, ये हो गया इंटरनोड, इन दोनों के बीच क्या, जैसे पत्ती जहां निकलता है, नहीं तुमको समझ में आ रहा होगा, ये देखो, ये देखो नोड ही बोलेंगे। ये देखो ये नोड हो गया ना, ये देखो ये नोड हो गया तुम्हारा, जहां से तुम्हारा पत्ती निकलेगा, कलिका निकलेगा, वही पर्व संधि है। थोड़ा सा ये समझ लो, पर्व संधि उसको कहेंगे, इंटर इंटरनोड नहीं नोड कहेंगे। और यहीं पर बीच बीच के भाग को कहेंगे इंटरनोड। तो यहीं पर ये पाया जाएगा, ठीक है। क्या पाया जाएगा? अंतर्विष्ट विभाज्योतक पाया जाएगा पर्व संधियों के पास। विभाज्योतक की कोशिकाएं अत्यधिक क्रियाशील होती हैं, ये तो समझ लिया। अब विभाज्योतक के बारे में समझो कि इसका कोशिका क्या होगा, अत्यधिक क्रियाशील होगा, यानी कि उसमें कोशिका विभाजन की क्षमता होगी। तो पहला अंतर क्या, किसमें अंतर? विभाज्योतक और अस्थायी ऊतक में अंतर बताया था ना कि क्वेश्चन पूछेगा। तो इसका सबसे पहला कि कोशिका में विभाजन होगा, दूसरा बहुत ज्यादा कोशिका द्रव्य होगा, और तीसरा कोशिका भित्ति पतली होगी, चौथा स्पष्ट केंद्रक होगा। यही सब लिखते जाना है।
और पांचवा, इसके पास रसधानी नहीं होगी। ये सब सब बात लिख सकते हो। और इसके अगल बगल, इसके बगल में क्या लिख दोगे, अस्थायी ऊतक में, जिसमें ये सब नहीं होगा। ठीक है, तो यहाँ पर बहुत सी बारे बातें उठ सकती हैं, जैसे कि इसके पास अधिक कोशिका द्रव्य क्यों होता है, पतली कोशिका भित्ति क्यों होती है, स्पष्ट केंद्रक क्यों होता है। तो इसका सीधा सा आंसर ये है क्योंकि ये कोशिकाएं विभाजित होना इन कोशिकाओं को, इस कारण से इसका क्या होगा, स्पष्ट केंद्रक होगा, कोशिका द्रव्य ज्यादा होगा, पतली कोशिका भित्ति होगी। जबकि आगे देखोगे जो अस्थायी ऊतक है, जहां पर कोशिका का विभाजन बंद हो चुका है, वहां पर कोशिका भित्ति क्या होती है, मोटी होती है। इसी के साथ उनके पास रसधानी नहीं होती है। यह भी क्या कर रहा है, यह भी वही बात बता रहा है। क्या हम सोच सकते हैं कि उनके पास रसधानी क्यों नहीं होती? अब क्या इसका आंसर तुम दे सकते हो कि विभाज्योतक के पास आखिर रसधानी क्यों नहीं होती? इसके बाद आ गया हमारा स्थायी ऊतक। तो हम लोगों ने देखा पादप ऊतक को दो भागों में बांटेंगे। पहला विभाज्योतक, जिसके बारे में हम लोगों ने पढ़ लिया तीन प्रकार का स्थिति के आधार पर, और दूसरा है अस्थायी ऊतक। तो अस्थायी ऊतक क्या होगा? अस्थायी ऊतक वैसे होंगे जिसमें ये ऊतक में विभाजन की क्षमता समाप्त हो चुकी है, वो अब विभाजित नहीं होंगे, उसको क्या कहते हैं? उसको कहते हैं अस्थायी ऊतक। तो विभाज्योतक द्वारा बनी कोशिकाओं का क्या होता है? तो बच्चा लोग जो विभाज्योतक की कोशिकाएं हैं वही आगे चल कर के विभाजन की क्षमता खो देती हैं और वही क्या करती हैं, अस्थायी ऊतक का निर्माण करती हैं। ये एक विशिष्ट कार्य करती हैं और विभाजित होने की शक्ति खो देती हैं, जिनके फलस्वरूप वे अस्थायी ऊतक का निर्माण करती हैं। तो विभाज्योतक ही जब देख सकते हो विभाजन हो, विभाजित होने की, यानी कि उसमें बंटवारा नहीं हो रहा है, यानी कि उसमें कोशिका विभाजन नहीं हो रहा है, तो जब उस स्थिति में पहुंचता है तो उसे ही क्या बोलते हैं, अस्थायी ऊतक। यानी कि अब उसमें विभाजन की क्षमता नहीं है तो वो हो गया अस्थायी ऊतक। इस प्रकार एक विशिष्ट कार्य करने के लिए अस्थायी रूप और आकार लेने की क्रिया को विभेदीकरण कहते हैं। तो यहाँ से क्वेश्चन आ गया तुम्हारा, विभेदीकरण किसे कहते हैं? तो जब विभाज्योतक है वो इस तरीके से अपना रूपांतरण करता है कि वह एक अस्थाई रूप ले और आकार ले और विशेष कार्य को करे, तो वही प्रक्रिया क्या है, वही रूपांतरण की प्रक्रिया क्या है, वही बदलने की प्रक्रिया क्या है, वही आकार लेने की प्रक्रिया क्या है, विभेदीकरण है। विभाज्योतक की कोशिकाएं विशिष्टीकृत होकर विभिन्न प्रकार के स्थायी ऊतक का निर्माण करती है, उसका विकास करती है। तो यहाँ देख सकते हो तने के सेक्शन का काट दिखाया गया है इस तरीके से। तो ये तो बहुत भारी होता है, इसको आसानी से समझा भी नहीं जा सकता। ये बारहवीं क्लास में तुम लोगों को पढ़ना है, ग्यारहवीं में, ठीक है। और आगे की ओर बढ़िए तो यहाँ पर आ गए हम लोग। पहला क्या है, पादप ऊतक। पादप ऊतक में दो है, एक है विभाज्य ऊतक, दूसरा स्थायी ऊतक। विभाज्य ऊतक हम लोग ने पढ़ लिया। अब स्थायी ऊतक दो प्रकार के, पहला है सरल स्थायी ऊतक, दूसरा है जटिल स्थायी ऊतक। सरल स्थायी ऊतक में सबसे पहला को कहते हैं पैरेन्काइमा, फिर कॉलेनकाइमा, फिर स्क्लेरेन्काइमा। अब सरल स्थायी ऊतक क्या है, मैंने पढ़ा, स्थायी ऊतक क्या है ये मैंने पढ़ा दिया। अब सरल स्थायी ऊतक हम लोग देखेंगे तो ये सरल स्थायी ऊतक एक ही प्रकार के कोशिकाओं से बने होते हैं, जबकि जटिल स्थायी ऊतक में देखिएगा कि विभिन्न प्रकार की कोशिकाएं यहाँ पर पाई जाती है। तो सरल स्थायी ऊतक अब हम लोग पढ़ रहे हैं। तो चलो ये देखो, यही है सरल स्थायी ऊतक। तो यहाँ देख सकते हो बताया गया है एपिडर्मिस के नीचे कोशिकाओं की कुछ परतें होती है जिसे सरल अस्थायी ऊतक कहते हैं। तो भाई इसको समझने के लिए यहाँ पर एक चित्र दिखाया गया है। ये देखिए तने के सेक्शन काट को दिखाया गया है। तो एक तना लिया गया है और उसके काट को यहाँ पर तुम देख सकते हो दिखाया गया है, और इसके एक भाग को यहाँ पर दिखाया गया है। तो ये थोड़ा टफ है तुम्हारे लिए क्योंकि तुम्हारे क्लास का ये मतलब नहीं है, समझो। तो ये क्लास एलेवेंथ में तुम्हें अच्छे से समझ में आएगा। तो यहाँ पर देखोगे, मान लो कि ये पेड़ है इस तरीके से, तो इसका बीच से इसे उड़ा दो, तो उड़ाओगे तो यहाँ पर यदि देखोगे तो ये ऐसा देखने को मिलेगा। तो देख भी सकते हो बाहर बीच में क्या है, खाली स्थान है, बाहर में देख सकते हो अलग-अलग परतों को दिखाया गया है। तो जो सबसे बाहरी परत है इसी का नाम क्या है, एपिडर्मिस। और इसको यहाँ भी देख सकते हो, यही है तुम्हारा एपिडर्मिस, जो कि बैरल शेप्ड सेल से मिलके बना होता है इस तरीके से। ये क्या है, एपिडर्मिस। और इसके ऊपर होता है क्यूटिकल। एपिडर्मिस के ऊपर क्या होता है, क्यूटिकल। इसके बाद देखोगे कि एपिडर्मिस के नीचे ये देखो, यही यहाँ पे बताया गया है कि यहाँ पर क्या है, हाइपोडर्मिस है। फिर यहाँ देखो इसको बोलते हैं कॉर्टेक्स। तो ये जो हाइपोडर्मिस है ये स्क्लेरेन्काइमा से बना होता है। हाइपोडर्मिस किससे बना होता है, स्क्लेरेन्काइमा।
उसके नीचे ये देखो यहाँ पर कॉलिन काइमा तुमको दिखेगा, उसके नीचे देखो ये पैरेन्काइमा तुमको दिखेगा। तो ये सब क्या है? यही सब तो यहाँ बोल रहा है कि एपिडर्मिस के नीचे कोशिकाओं की कुछ परतें होती हैं, यानी कि कुछ ऊतक होते हैं जिसको हम लोग क्या कहते हैं, अस्थायी ऊतक। तो अस्थायी ऊतक में कौन कौन हो गए? सबसे पहले क्या हो गया? पैरेन्काइमा। क्या हो गया? पैरेन्काइमा। दूसरा क्या हो गया? कॉलिनकाइमा। तीसरा क्या हो गया? स्केलेरिन, स्केलेरिनकाइमा। तो अच्छा से लिखा हुआ है, वहां देख लेंगे। पैरेन्काइमा, कॉलिनकाइमा, स्केलेरिनकाइमा। तो ये जो है तुम्हारा, ये यहाँ दिखने को मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है? बिल्कुल, यहाँ देखो पैरेन्काइमा देखने को मिल रहा है, फिर देखो कॉलिनकाइमा देखने को मिल रहा है, स्केलेरिनकाइमा देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो ये जो परतें हैं ये सरल अस्थायी ऊतक की परतें हैं, ठीक है। तो क्या यहाँ पर हम लोग को जटिल अस्थायी ऊतक भी दिख रहा है? बिल्कुल यहाँ जटिल अस्थायी ऊतक दिखेगा। ये देखो ये सब है जाइलम, ये सब क्या है? जाइलम। और यहाँ देख सकते हो ये क्या है? फ्लोएम। तो यहाँ भी देख सकते हो ये जाइलम को दिखाया गया है, यहाँ फ्लोएम को दिखाया गया है। तो ये जाइलम और फ्लोएम क्या है? जटिल अस्थायी ऊतक है। क्या है? जटिल अस्थायी ऊतक। ये जटिल अस्थायी ऊतक हैं। और यहाँ पर एक चीज़ और देख लो, ये जो दिख रहा है इस तरीके का दिख रहा है, इसी को बोलते हैं हम लोग वैस्कुलर बंडल। क्या बोलते हैं? वैस्कुलर बंडल, और हिंदी में बोलते हैं संवहन बंडल। ये देखो ऐसा दिख रहा है ना, इसी को बोलते हैं संवहन बंडल। इस संवहन बंडल में यहाँ पर क्या है? यहाँ पर तुम्हारा फ्लोएम है, ठीक है। और यहाँ पर इसको क्या बोलते हैं? जाइलम बोलते हैं। और यहाँ पर ये जो बीच में दिख रहा है ये होता भी है और नहीं भी होता है, किसी किसी में होगा किसी किसी में नहीं होगा। इसी को कहते हैं कैम्बियम। क्या बोलते हैं? कैम्बियम। यही कैम्बियम मोटाई में वृद्धि करता है, जो बार बार तुम लोगों को बताया गया कि ये मोटाई में क्या करता है? वृद्धि करता है, ठीक है। तो इस तरीके से यही है तुम्हारा संवहन बंडल। समझ में आ गया? अब देखो पैरेन्काइमा सबसे अधिक पाए जाने वाला सरल अस्थायी ऊतक है। यह पतली कोशिका भित्ति वाला। अब देखो, अब सबसे पहले पैरेन्काइमा के बारे में हम लोग पढ़ रहे हैं, तो अब तुमको ध्यान क्या देना है, पैरेन्काइमा के बारे में चार से पांच पॉइंट पढ़ लेना है। जैसे कि पैरेन्काइमा पतली कोशिका भित्ति वाला सरल कोशिकाओं का बना होता है, ये पहला पॉइंट। तुम्हें बताना है कि क्या पैरेन्काइमा में विभाजन होगा? नहीं होगा, क्योंकि ये अस्थायी ऊतक है। क्या है? अस्थायी ऊतक है, ये बात याद रखना।
अब यहाँ पर देखोगे इसमें पतली कोशिका भित्ति होती है, तो तुम बोलोगे कि अस्थायी ऊतक में तो पतली कोशिका भित्ति नहीं होती है, ऐसा कोई जरूरी नहीं है। पैरेन्काइमा में तो पतला भित्ति ही लिखना है तुम्हें। दूसरा पॉइंट, ये जीवित कोशिकाएं हैं, बन गया दो पॉइंट। तीसरा, ये प्रायः बंधन मुक्त होती हैं। तीसरा क्या होता है? बंधन मुक्त होती हैं तथा इस प्रकार के ऊतक की कोशिकाओं के मध्य काफी रिक्त स्थान पाया जाता है। ये चौथा पॉइंट कर लोगे, देख लो ये इस तरीके से होगा, इस प्रकार से होगा, तो इसके बीच क्या होगा? काफी खाली स्थान पाया जाता है। ये देखो ये खाली स्थान पाया जा रहा है ना, किसके बीच में पाया जाएगा? पैरेन्काइमा के बीच में पाया जाएगा। तो ये देखो यही, इसी को कहते हैं अंतरकोशिक स्थान। ये देखो यही पैरेन्काइमा को दिखाया गया है और इसे कहते हैं अंतरकोशिक स्थान। तो देखिए चार पॉइंट तो यही बन गए। यह पतली कोशिका भित्ति वाला होता है, यह तुम्हारा जीवित कोशिका होता है, यह प्राय बंधन मुक्त होता है और कोशिकाओं के मध्य काफी रिक्त स्थान पाया जाता है। हो गया चार पॉइंट। अब देखो ये ऊतक प्राय भोजन का भंडारण, भोजन का भंडारण करती हैं। ये ऊतक क्या करता है? प्राय भोजन का भंडारण करेगा। कुछ पैरेन्काइमा ऊतकों में क्लोरोफिल पाया जाता है जिसके कारण प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया संपन्न होती है। तो यहाँ से दो क्वेश्चन तुमको समझना है। अब वैसा पैरेन्काइमा ऊतक जिसमें क्लोरोफिल पाया जाता है उसको क्या कहते हैं? उसका स्पेशल नाम है, एकदम भेबिया नाम है, उसका नाम है तुम्हारा क्लोरेनकाइमा। याद रखिएगा, एकदम भी भी आई क्वेश्चन है कि वैसा पैरेन्काइमा ऊतक जिसमें क्लोरोफिल पाया जाता है उसका क्या नाम है, बताइए जरा सा। तो आप बोल दीजिएगा कि उसका नाम है क्लोरेनकाइमा और उसको हरित ऊतक भी कहते हैं। अब देखो जलीय पौधों में पैरेन्काइमा की कोशिकाओं के मध्य हवा की बड़ी कैविटीज होती हैं। अब जो जलीय पौधे हैं, यहाँ चित्र तो नहीं दिखाया, लेकिन समझ लो कि जो जलीय पौधे हैं उसका, उसके, आ, उसका जो कोशिका है उसके बीच बहुत ज़्यादा हवा का कैविटीज पाया जाता है, जिसके कारण वो क्या होगा, जल में तैरते रहता है। ठीक है, अब देखो इस प्रकार के पैरेन्काइमा को जिनके बीच हवा की बड़ी कैविटीज गुहिकाएं पाई जाती हैं उनको क्या कहते हैं? भी भी आइया क्वेश्चन वहाँ आ गया फिर एक और। तो एक यहाँ से क्लोरेनकाइमा और यहाँ से एरेनकाइमा, दो भी भी आई क्वेश्चन है तुम्हारा, दोनों मैंने बता दिया। तो एरेनकाइमा जिसमें एयर कैविटी पाया जाएगा और क्लोरेनकाइमा जिसमें क्या पाया जाएगा, जल्दी बताइए, नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए। तो पौधों में लचीला, अब यहाँ तक आ गया तुम्हारा पैरेन्काइमा यहाँ पर समाप्तम। अब दूसरा आ गया तुम्हारा उसको कहते हैं कॉलिन काइमा। कहाँ चल गया? कॉलिन काइमा, ये दूसरा नंबर हो गया। Parenchyma, collenchyma, sclerenchyma, parenchyma, collenchyma, sclerenchyma, यही तो पढ़ना है। तो पेरेनकाइमा पढ़ लिया, पढ़ लिया। अब पढ़ेंगे कॉलिन काइमा। तो कॉलिन काइमा में एक चीज याद रखना है कि पौधों में लचीलेपन का गुण किसके कारण होता है? कॉलिन काइमा के कारण। एकदम वीवीआई क्वेश्चन है, याद रख लो। तो पहला पॉइंट हो गया कि पौधों में जो लचीलेपन का गुणवा होता है वो किसके कारण होता है? कॉलिन काइमा के कारण होता है। यह पौधों के विभिन्न भागों, जैसे पत्ती में होगा, तना में होगा, वो उसको लचीलापन देता है जिससे वो टूटता नहीं है। तुमने देखा होगा ना कि डाली को जब झुकाते हैं, जैसे कि आम हो गया, आम का पेड़ होगा ना तुम्हारे घर, तो उसके डाली को, हरा हरा डाली होता है, उसको झुकाना, पत्ती को झुकाना, तो टूट जाता है? नहीं टूटेगा, उसमें लचीलापन होगा। तो ये लचीलापन किसके कारण आता है? कॉलिन काइमा के कारण। यह पौधों को यांत्रिक सहायता भी प्रदान करता है, ये दूसरा पॉइंट याद रखना। हम इस ऊतक को एपिडर्मिस के नीचे पर्णवृंत में पा सकते हैं। ये तीसरा पॉइंट लिखना कि कहाँ पाया जाता है, तो एपिडर्मिस के नीचे पर्णवृंत में पाया जाता है। इस ऊतक की कोशिकाएं जीवित होती हैं, लंबी और अनियमित ढंग से कोनों पर मोटी होती हैं। चौथा पॉइंट लिख देना। तथा कोशिकाओं के बीच बहुत कम स्थान होता है, ये पांचवा पॉइंट लिख देना। देखा, इसकी कोशिकाओं के बीच बहुत कम स्थान होता है, ये अनियमित ढंग से कोनों पर मोटी होती हैं। इस कोश इस ऊतक की कोशिकाएं जीवित होती हैं और लंबी होती हैं। बस याद रख लेना यही सारा चीज। और क्या, यहाँ देख लो, तो यहाँ पर ये तो स्क्लेरेनकाइमा हो गया, यहाँ देखो यही है तुम्हारा कॉलिन काइमा। तो पेरेनकाइमा तुमने देख लिया, ये देखो यही है पेरेनकाइमा, ठीक है। और ये देखो यही है कॉलिन काइमा। तो देखो यहाँ पर कोनों पर क्या कर रहा है, नियमित रूप से क्या है, मोटा होता है, दिख रहा है ना। तो ये हो गया तुम्हारा कॉलिन काइमा। केंद्रक को दिखाया जा रहा है, यहाँ रसधानी को दिखाया जा रहा है, कोशिका भित्ति को दिखाया जा रहा है, ठीक है। देखो यहाँ इसकी रसधानी बड़ी बड़ी होती है। तो इस प्रकार से तुम देख सकते हो कॉलिन काइमा को दिखाया गया। अब आ गया लास्ट वाला जो कि क्या है, स्क्लेरेनकाइमा। तो अब चलो इस देखो पांच पांच पॉइंट हो गया ना। इस पॉइंट को तुम कॉपी में बहुत बढ़िया से प्रेम से लिख लो, और नहीं तो नोट्स तुमको लेना पड़ेगा। एक अन्य प्रकार का ऊतक स्क्लेरेनकाइमा होता है। यह ऊतक पौधों को कठोर एवं मजबूत बनाता है। अब नया तीसरा कौन हो गया, सरल अस्थायी ऊतक। तीसरे का नाम बताइए, स्क्लेरेनकाइमा। तो पहला है पैरेन्काइमा, दूसरा है कॉलेनकाइमा और तीसरा क्या है, स्क्लेरेनकाइमा। देखा तुमने, मैंने बोला था कि याद करना है भाई, बहुत चीज को याद करना है इस चैप्टर में। तो अब स्क्लेरेनकाइमा यह पौधों को कठोरता देता है, उसको मजबूती देता है, एकदम याद रखना। इसके लिए पहला पॉइंट यही है।
दूसरा देख सकते हो नारियल के रेशे युक्त छिलके को देखा होगा तुमने, यह स्क्लेरेन्काइमा ऊतक से बना है। तो ये क्वेश्चन एक एग्जाम में आएगा कि नारियल का रेशे युक्त छिलका किससे बना है, तो बोलना स्क्लेरेन्काइमा से बना है। इस ऊतक की कोशिकाएं मृत होती हैं। दूसरा पॉइंट तुम्हारा बन गया। पहला पॉइंट क्या है, ये कठोरता तथा मजबूती देती हैं। इस ऊतक की कोशिकाएं मृत होती हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है तुम्हारा पॉइंट। इसकी कोशिकाएं लंबी तथा पतली होती हैं क्योंकि इस ऊतक की भित्ति लिग्निन के कारण मोटी होती है। ये तीसरा पॉइंट हो गया कि इसकी भित्ति में लिग्निन का जमाव होता है। एकदम महा जरूरी क्वेश्चन है, महा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एकदम याद कर लेना। ये भित्तियां प्राय इतनी मोटी होती हैं कि कोशिकाओं के भीतर कोई आंतरिक स्थान नहीं होता है। ये चौथा पॉइंट तुम लिख सकते हो। यह ऊतक तने में संवहन बंडल के समीप, पत्ती की शिराओं में तथा बीजों और फलों के कठोर छिलके में उपस्थित होता है। तो ये देख सकते हो, इसको लिख सकते हो कहाँ कहाँ संवहन बंडल अब तुमको समझ में आ गया, उसी के समीप उसके पास होगा, पत्ती के शिराओं में होगा, बीज कठोर, बीज कठोर होता है ना ऊपर से तो उसमें होगा, फल के कठोर छिलके में होगा, जैसे नारियल का भी पढ़ ही लिया था। यह पौधे के भागों को मजबूती प्रदान करता है। तो हर एक लाइन एक पॉइंट बन गया आपको, और उस पॉइंट से क्या आएगा, एग्जाम में क्वेश्चन आएगा। तो देख सकते हो यहाँ पर किस तरीके से स्क्लेरेन्काइमा का जो भित्ति है वो कितना क्या है, मोटा है लिग्निन के जमाव के कारण, ठीक है। अब यहाँ पर देख सकते हो कुछ और चीज़ों को दिखाया गया है। तो यहाँ पर द्वार कोशिकाएं, एपिडर्मिस कोशिकाएं को दिखाया गया है। तो ये देखो एपिडर्मिस कोशिका हम लोगों ने अभी तो तुरंत देखा था, एपिडर्मिस कोशिका, ये देखो एपिडर्मिस हम लोगों ने देखा था ना, यही है एपिडर्मिस। तो एपिडर्मिस में अब जैसे पत्ती लोगे तो पत्ती में दो एपिडर्मिस होगा, एक ऊपर होगा और एक क्या होगा, नीचे एपिडर्मिस होगा। और इस एपिडर्मिस के बीच बीच में क्या होता है, यहाँ पर स्टोमाटा पाया जाता है या रंध्र पाया जाता है। और रंध्र इस तरीके से रंध्र तुमको देखने को मिलेगा। अब ये रंध्र क्या करता है, ये रंध्र बहुत काम का होता है पौधों के लिए। इसी के द्वारा सी ओ टू का या ओ टू का आदान प्रदान होता है। ठीक इसी तरीके से जलवाष्प के रूप में पानी जो है, जलवाष्प के रूप में इसी रंध्र के द्वारा पौधों से बाहर जाती हैं। तो ये भी यहाँ पर समझना है। तो तुमने देखा एपिडर्मिस को मैंने दिखाया था, अभी तुरंत तो दिखा एपिडर्मिस। तो देखो यही है एपिडर्मिस की कोशिकाएं, और इसी के बीच में ये सब क्या है, देखो रंध्र है। अब रंध्र में ये जो दिख रहा है इस तरीके से किडनी के शेप का होता है, इसको बोलते हैं रक्षी कोशिकाएं। क्या बोलते हैं, रक्षी कोशिकाएं।
ठीक है। और यहाँ देखो बीच में छिद्र तुमको देखने को मिलता है, है ना। और ये पूरा मिला के क्या हो जाता है, स्टोमेटा इसका नाम है, या फिर इसको हिंदी में रंध्र का संज्ञा दिया गया है। अंग्रेजी में स्टोमाटा, हिंदी में रंध्र। और रंध्र में देखो इस तरीके से रक्षी कोशिकाएं होती हैं और बीच में छिद्र होता है, ठीक है। अब चलो, जो आप देख रहे हैं वह कोशिकाओं की सबसे बाहरी परत होती है एपिडर्मिस, जैसे मैंने बताया बाहरी परत था एपिडर्मिस, प्रायः कोशिकाओं की एक परत की बनी होती हैं, जिसे मैंने दिखाया था। शुष्क स्थानों पर मिलने वाले पादपों में एपिडर्मिस मोटी हो सकती है। क्यों हो सकती है, ये क्वेश्चन आएगा तुम्हारा कि एपिडर्मिस मोटा क्यों होगा। तो इसका उत्तर है कि जल के हानि से बचाने के लिए यह मोटा होगा। अब पौधों की पूरी सतह एपिडर्मिस से ढकी रहती है। यह पौधों के सभी भागों का क्या करेगा, रक्षा करेगा। एपिडर्मल कोशिका पौधों की बाहरी सतह पर प्रायः एक मोम जैसी जल प्रतिरोधी परत बनाती है। यह जल के हानि के विरुद्ध यांत्रिक आघात तथा परजीवी कारकों के प्रवेश को पौधे से रक्षा करता है। और ये जो बाहर जो कवच है, ठीक है, यही क्या होता है, क्यूटिकल होता है, ठीक है। यहाँ पर नहीं दिया क्या, क्योंकि एपिडर्मल कोशिकाओं का उत्तरदायित्व रक्षा करने का है, अतः इसकी कोशिकाएं बिना किसी अंतर कोशिकीय स्थान के अच्छिन्न परत बनी होती है। तो ठीक है, यहाँ पर देख लो, यहाँ पर जैसे मैंने बताया कि ये एपिडर्मिस है, इसके बाहर भी तो एक लेयर था जिसको क्या कह रहे थे, क्यूटिकल कह रहे थे। ये जो मोम जैसा लेयर होता है ये क्या होता है, क्यूटिकल होता है। यह भी क्या करता है, यह जल के हानि को रोकता है, ठीक है। अब बताना, जो मरुस्थलीय पौधे होंगे, मरुस्थलीय पौधे जहां पर क्या होता है, केवल धूप और गर्मी और बहुत ज़्यादा टेम्परेचर होगा, वहाँ के पौधों में ये क्यूटिकल क्या होगा, मोटा मोटा होगा। ये एपिडर्मिस क्या होगा, मोटा मोटा होगा, ताकि जल के हानि को रोका जा सके और वो पौधे क्या हो सकें, जीवित रह सके। तो यही बात यहाँ पर बताया है, वही सब मैं तुम्हें दिखा रहा हूँ। तो एपिडर्मल कोशिकाओं पौधे की बाह्य बाह्य सतह पर प्राय एक मोम जैसी जल प्रतिरोधक परत बनाती हैं, जिसे क्यूटिकल हम लोगों ने देखा नाम दिया गया है। और यह जो परत होता है वह जल क्षय को क्या करता है, रोकता है, साथ ही साथ यांत्रिक आघात से पौधों को बचाता है, परजीवी कवक के प्रवेश को भी क्या करता है, रोकता है। तो ये सब पॉइंट याद कर सकते हो, क्यूटिकल का काम बताइए। अब एपिडर्मिस देखा था, मैंने बताया था कि ये एक सेल का इस तरीके से एकदम सटा सटा लेयर होता है, दिखाया था ना, बैरल शेप्ड सेल मैंने बताया था, कोशिका बताया था। तो बोल रहा है कि इसके बीच में कोई जगह नहीं होता है, क्योंकि इसका काम क्या है, रक्षा करने का काम है। अतः कोशिकाएं बिना किसी अंतर कोशिकीय स्थान के अच्छिन्न परत बनाती हैं। मतलब कोशिकाओं के बीच में कोई जगह नहीं होता है कि कोई बाहरी जो अनवांटेड पदार्थ है वो अंदर प्रवेश कर सके, उसको बचाने के लिए। तो यहाँ से भी क्वेश्चन उठता है कि बताइए कि एपिडर्मल कोशिकाओं का क्या कार्य है मुख्य रूप से, तो उत्तर है रक्षा करना। अधिकांश एपिडर्मल कोशिकाएं अपेक्षाकृत चपटी होती हैं। सामान्यतः उनकी बाह्य तथा पार्श्व भित्तियां उनकी आंतरिक भित्तियों से मोटी होती हैं। ठीक है, पत्ती की एपिडर्मिस में हम छोटे छोटे छिद्रों को देख सकते हैं। इन छिद्रों को स्टोमेटा कहते हैं। तो यहाँ देखो स्टोमाटा के बारे में भी मैंने बताया। तो ये है स्टोमाटा जो कि एपिडर्मिस में पाया जाता है। अब ये जो एपी स्टोमाटा है मैंने बताया किससे मिलके बना है, रक्षी कोशिकाओं से मिलकर के बना है। और यही रक्षी कोशिकाएं जब फैलती है या सिकुड़ती हैं तो स्टोमाटा खुलता या बंद होता है। अब तुम बताना जब स्टोमाटा खुलेगा तो क्या होगा, तो जब स्टोमाटा खुलेगा तो इससे होकर के C O two, O two, H two O का क्या हो सकता है, एच टू जैसे बाहर जा सकता है, सी ओ टू, ओ टू का आदान प्रदान हो सकता है, एच टू ओ अंदर नहीं जाएगा, ये बात याद रखना। एच टू ओ तो जड़ से अंदर जाता है, ये पता है ना तुम्हें कि जो जल होता है वो जड़ से अवशोषित होता है, स्टोमाटा से अवशोषित नहीं होता है, बल्कि ये बाहर जाता है। यदि अधिक जल हो गया शरीर से तो बाहर जाएगा स्टोमाटा के द्वारा। ठीक है, स्टोमाटा दो वृक्क मतलब किडनी के आकार की कोशिकाओं द्वारा घिरा होता है, ये देखो ऐसा, जिसे रक्षी कोशिकाएं कहते हैं। जिन्हें क्या कहते हैं, रक्षी कोशिकाएं। तो यहाँ से क्वेश्चन आएगा कि स्टोमाटा किस चीज से बना है, तो इसका उत्तर देना कि रक्षी कोशिकाओं से बना होता है और बीच में एक छिद्र होता है। स्टोमाटा का क्या काम है, तो ये कोशिकाएं वायुमंडल से गैसों का आदान प्रदान करने के लिए आवश्यक हैं। तो ये कोशिका के बारे में बोल रहा है, लेकिन तुमको स्टोमाटा के बारे में बोलना है कि ये जो स्टोमाटा है वायुमंडल से गैसों का आदान प्रदान करता है, वाष्पोत्सर्जन के रूप में पानी को बाहर निकालता है। वह किसके द्वारा होता है, स्टोमाटा के द्वारा होता है। यानी कि वो यदि पौधों में एक्स्ट्रा पानी हो जाता है तो उसको उसके शरीर से क्या कर देता है, बाहर निकाल देता है, और उसे ही कहते हैं वाष्पोत्सर्जन। क्या बोलते हैं बच्चा लोग, वाष्पोत्सर्जन। वाष्पोत्सर्जन किसे कहते हैं, अब वाष्पोत्सर्जन के कार्य का उल्लेख करिए। तो ये आगे क्लास में पढ़ोगे क्लास टेंथ में कि ये जल को जड़ से विभिन्न भागों तक पहुंचाता है। ठीक है, प्रकाश संश्लेषण के लिए कौन गैस आवश्यक है, सी ओ टू, जिसको स्टोमाटा के द्वारा पौधे लेते हैं। प्रकाश संश्लेषण के बाद क्या बनता है, ऑक्सीजन, जिसको स्टोमाटा के द्वारा शरीर से पौधे से बाहर निकाल दिया जाता है। तो देखा कितनी बातें बताई गई हैं, बाप रे बाप, इतनी सारी चीजें तुम्हें याद रखनी है। बिल्कुल।
जड़ों की एपिडर्मल कोशिकाएँ पानी को सोखने का कार्य करती है। अच्छा, जड़ में भी तो एपिडर्मल कोशिका होगा, बिल्कुल, जो पानी को सोखने का काम करेगा। साधारणतः उनमें बाल जैसे प्रवर्ध होते हैं जिससे जड़ों की कुल अवशेषक सतह बढ़ जाती है। और ये जानते हो कुछ कोशिका जितनी मोटी होती हैं, बहुत मोटी नहीं होती हैं, उनकी पानी सोखने की क्षमता में वृद्धि करती है ये। अब देखो, जो मरुस्थलीय पौधों की बाहरी सतह वाले एपिडर्मिस में क्यूटिन जल अवरोधक रासायनिक पदार्थ का लेप होता है, क्या हम इसका कारण सोच सकते हैं? अरे अभी तो बताया था कि ये जो है वह क्या करता है, वह जल की हानि को रोकता है। क्या एक पेड़ की बाहरी शाखा की परत नए तने की बाहरी परत से भिन्न होता है? बिल्कुल होता है। देखोगे यदि तुमने आम के पौधे को अभी लगाया ही है तो देखोगे आम के पौधे को यदि तुमने लगाया है तो उसका हरा हरा एकदम उसका बाहरी आवरण होगा, एकदम छोटा सा बच्चा होगा ना वो, चार फीट पाँच फीट का होगा। लेकिन भैया जैसे जैसे वो बीस साल पच्चीस साल का बूढ़ाएगा ना तो उसका तना को फिर देखना तो तना एकदम ब्राउन कलर का हो जाएगा, भूरा रंग का हो जाएगा। और बाहर देखोगे तो पपड़ी पपड़ी उखड़ता है और उसको बोलते हैं पेड़ का छाल। पेड़ का छाल क्या होता है? उखड़ता है। हरा हरा रहता है क्या? नहीं, बिल्कुल नहीं रहता है। तो वही बोल रहा है कि जैसे जैसे उसका आयु में वृद्धि होती है, बुढ़ाते जाता है बेचारा, उसके बाह्य सुरक्षात्मक ऊतकों के कुछ परिवर्तन होता है। अब सुरक्षात्मक जो कवच है उसमें क्या होता है? परिवर्तन होता है और नए नए सुरक्षात्मक कवच बनते हैं। अब यहाँ थोड़ा सा याद रखना कि द्वितीयक विभाज्योतक की एक पट्टी जो कॉर्टेक्स में होती है, कार्क नामक कोशिकाओं की परतों का निर्माण करती है। इन छालों की कोशिकाएँ मृत होती हैं। अब इस छाल की कोशिका क्या होती है? मृत होती है। और यहाँ पर जब द्वितीयक विभाज्योतक का निर्माण होता है, जब ये थोड़े बड़े हो जाते हैं एज में, जब इनमें मोटाई में वृद्धि होती है, तो इनको इनके सुरक्षात्मक कवच के रूप में कॉर्क नामक कोशिकाओं का निर्माण होता है। ये सुरक्षात्मक हैं जो कि पौधों के बूढ़े होने पर यानी कि आयु में वृद्धि होने पर ये क्या करते हैं, इनका निर्माण होता है। और छालों की कोशिकाएँ क्या और बनाती हैं, और इन छालों की कोशिकाएँ क्या होती हैं, मृत होती हैं। और ये क्या होती हैं, मृत होती हैं, ये भी याद रखना। तो ये जो कॉर्क के बारे में यहाँ बताया जा रहा है, यही हम लोगों ने देखा था कि कोशिका की खोज किसमें हुई थी, तो इसी कॉर्क कोशिका में हुई थी, ठीक है। ये बिना अंतःकोशिकीय स्थानों के व्यवस्थित होती हैं। इनकी भित्ति पर सुबेरिन नामक पदार्थ का जमा होता है। छालों को हवा एवं पानी के लिए अभेद्य बनाता है। तो यही सुबेरिन नामक पदार्थ का इसमें जमा होता है। भी भी यही क्वेश्चन होता है, ठीक है।
इसको याद रखना कि इसमें किस चीज़ का जमा होता है, सुबेरिन नामक पदार्थ का जमा होता है। तो ये देखो, यही छाल की कोशिका है, या दिख रहा है कि यहाँ पर कोई भी स्थान तुमको देखने को नहीं मिल रहा है। सुबेरिन नामक पदार्थ का जमाव है जो कि इसको क्या करेगा, सुरक्षा देगा। तो सरल स्थायी ऊतक समाप्तम। और अब पढ़ेंगे जटिल स्थायी ऊतक। तो जटिल स्थायी ऊतक भैया कितना पढ़ना है, दो, जाइलम और फ्लोएम, बस बात खत्म। तो यहाँ देख सकते हो अब तक हम एक ही प्रकार की कोशिकाओं से बने हुए भिन्न भिन्न प्रकार के ऊतकों पर विचार कर रहे थे। जैसे हम लोगों ने देखा था कि सरल अस्थायी ऊतक किसे कहते हैं, जो कि एक ही प्रकार की कोशिकाओं से मिलकर के बने होते हैं। लेकिन ये जो जटिल स्थायी ऊतक हैं, जैसे जाइलम हुआ और फ्लोएम हुआ, वो अलग-अलग प्रकार के जो कोशिका है उससे मिलकर के बने होते हैं। चूंकि जो कि एक ही तरह के दिखाई देते, ऐसे ऊतकों को साधारण अस्थायी ऊतक कहते हैं, जो कि हम लोगों ने पढ़ा। अन्य प्रकार के अस्थायी ऊतक को जटिल अस्थायी ऊतक कहते हैं, जो कि एक ही प्रकार के कोशिकाओं से मिलकर के नहीं बनते हैं। जटिल ऊतक एक से अधिक प्रकार की कोशिकाओं से मिलकर बने होते हैं। तो यदि तुम सरल अस्थायी ऊतक और जटिल अस्थायी ऊतक में अंतर लिख रहे हो तो वहां पर ये बात लिख सकते हो। और ये सभी एक साथ मिलकर एक इकाई की तरह कार्य करते हैं। तो जटिल अस्थायी ऊतक क्या होते हैं, वे एक से अधिक प्रकार की कोशिकाओं से मिलकर बने होते हैं और ये सभी एक साथ मिलकर एक इकाई की तरह कार्य करते हैं। और ये कौन-कौन है, तो जाइलम एंड फ्लोएम, ये है जटिल स्थायी ऊतक। तो पहला है जाइलम और दूसरा क्या है, फ्लोएम। अब इसी के बारे में हम लोगों को पढ़ लेना है। इन दोनों को संवहन ऊतक भी कहते हैं। अब देखो यही क्या है, संवहन ऊतक हैं। क्यों? क्योंकि ये संवहन का काम करते हैं। संवहन समझते हो, वहन। वहन मतलब एक जगह से दूसरे जगह पदार्थों को ले जाना। तो जाइलम जल और खनिज लवण को एक जगह से दूसरे ले जा, जगह ले जाता है, और फ्लोएम जो बना हुआ भोजन है या जो स्टोर किया हुआ भोजन है, संचित भोजन है, उसको एक जगह से दूसरे जगह ले जाता है। ठीक है, और ये मिलकर संवहन बंडल का निर्माण करते हैं। तो मैंने शुरू में ही बताया था कि संवहन बंडल में क्या होता है, जाइलम और फ्लोएम, और इसमें कभी-कभी कैम्बियम भी तुम देख सकते हो। संवहन ऊतक जटिल पौधों की एक विशेषता है जो कि उनके स्थलीय वातावरण में रहने के अनुकूल बनाती है। 6.3 में तने के एक भाग को दिखाया गया है। क्या हम संवहन बंडल में मौजूद विभिन्न प्रकार की कोशिकाओं को देख सकते हैं? मैंने तो दिखाया ही था कि संवहन बंडल में क्या होता है, जाइलम होता है, फ्लोएम होता है और कैम्बियम भी कुछ-कुछ में पाया जाता है। अब देखो, जाइलम ट्रैकिड्स, वाहिका, जाइलम पैरेन्काइमा और जाइलम फाइबर, ठीक है।
से मिलकर बना होता है। तो जाइलम किस किस चीज से मिलकर बना होता है? तो जाइलम ट्रैकिड्स से मिलकर बना होता है, वाहिका, जाइलम पैरेन्काइमा और जाइलम फाइबर से मिलकर के बना होता है। ये चार पॉइंट्स हैं। पहला हो गया ट्रैकिड, दूसरा हो गया वाहिका जिसको इंग्लिश में वेसल भी कहते हैं, तीसरा हो गया जाइलम पैरेन्काइमा और चौथा क्या हो गया जाइलम फाइबर। इन चार चीजों से मिलकर के जाइलम बना होता है। तो देखो ये ट्रैकिड्स को दिखाया गया है, ये वाहिका यानी वेसल्स को दिखाया गया है, ये है जाइलम पैरेन्काइमा जो कि क्या है, जीवित कोशिका होता है। क्या होता है? जीवित कोशिका होता है, ये याद रखना है तुमको। तो तुमसे पूछेगा कि बताइए जाइलम किन किन चीजों से मिलकर बना है, तो चार चीजों से मिलकर बना है जी, चार चीजों से। वो चार चीजों के नाम लिखे हुए हैं। अब देखो ट्रैकिड्स एवं वेसल वाहिका की कोशिका भित्ति मोटी होती है और इनमें से कई परिपक्व कोशिकाएं मृत होती हैं, यानी कि इसकी कोशिका तो मरा हुआ है, सीधे सीधे समझ लो। ट्रैकिड और वाहिकाओं की संरचना नलिकाकार होती है, नली के जैसा एक एकदम क्या बनाएगा, नलिकाकार, ये एक स्तंभ का निर्माण करेगा। इनके द्वारा पानी और खनिज लवणों का ऊर्ध्वाधर संवहन होता है। ये किसके द्वारा हो रहा है? ट्रैकिड और वाहिका के द्वारा हो रहा है। अब देखोगे पैरेन्काइमा भोजन का का संग्रह करता है और जाइलम फाइबर मुख्यतः सहारा देने का कार्य करता है। और इसमें से पैरेन्काइमा क्या होता है, यह सजीव होता है, यानी जीवित, सजीव तो है ही है, माने ये मृत नहीं होता है, जीवित होता है। अब पूछेगा कि बताइए पैरेन्काइमा, जाइलम पैरेन्काइमा के क्या काम है, तो बोलिएगा आंसरवा में कि ये भोजन का संग्रहवा करता है। दूसरा क्वेश्चन वो पूछेगा कि जाइलम फाइबर क्या करता है, तो उत्तर दीजिएगा कि मुख्यतः सहारा देने का कार्य करता है। और क्या करेगा जी? हाँ जी बिल्कुल। तो फ्लोएम, अब आ गया दूसरा फ्लोएम। अब फ्लोएम किस किस चीज से बनता है, तो देखो कि फ्लोएम पांच प्रकार के अवयवों, चालनी कोशिका पहला नंबर, दूसरा चालनी नलिका दूसरा नंबर, साथी कोशिकाएं तीसरा, फ्लोएम पैरेन्काइमा चौथा और फ्लोएम फाइबर पांचवा। ये देखो फ्लोएम पैरेन्काइमा ऐड किया है हम लोगों ने, फ्लोएम फाइबर तक ही पढ़ा था, ठीक है, से मिलकर बना होता है। तो पहले जो था वो हम लोग चार लिखते थे, ये पांच पढ़ा रहा है तो ठीक है पांच ही तुमको पढ़ना है कि फ्लोएम जो है पांच प्रकार के अवयवों से बनता है। पहली चीज होती है चालनी कोशिकाएं, दूसरी होती है चालनी नालिका, तीसरी होती है साथी कोशिका जिसको कंपेनियन सेल अंग्रेजी में कहते हैं, फिर होता है फ्लोएम पैरेन्काइमा और फ्लोएम फाइबर।
ठीक है, अब देखो तो यहाँ पर चालनी नलिका छिद्रित भित्ति वाली तथा नलिकाकार कोशिका होती है। अब चालनी नलिका देखो सबसे पहला है, ये क्या होता है, छिद्रित भित्ति वाला होता है, इसका भित्ति में छेद होता है। भित्ति मतलब जान रहे हो ना, इसका वाल जो दीवार होता है उसका छिद्रित होता है तथा नलिकाकार कोशिका होता है, नलिकाकार होता है। नलिकाकार क्यों हुआ भाई, नलिकाकार नहीं होगा तो कैसे पदार्थों को एक जगह से दूसरे जगह ले जाएगा। फ्लोएम पत्तियों से भोजन को पौधों के विभिन्न भागों तक पहुंचाता है और साथ ही साथ जब बसंत ऋतु में मान लो पतझड़ हो जाएगा तो जहाँ जहाँ भोजन का संचय होगा, संग्रह होगा, वहाँ से भी विभिन्न भागों में भोजन को पहुंचाएगा। फ्लोएम रेशों को छोड़कर फ्लोएम कोशिकाएं जीवित होती हैं। अब फ्लोएम रेशा जो है इसमें बस मृत होता है, बाकी सब क्या है, मृत। फ्लोएम कोशिकाएं क्या होती हैं, जीवित होती हैं, ये बात याद रखना है। तो देखो यहाँ लिखा हुआ है, देखो चालनी नलिका के बारे में दिखाया, देखो ये चालनी नलिका दिखाया गया इस तरीके से। फिर साथी कोशिकाएं दिखाई गई हैं, फिर फ्लोएम पैरेन्काइमा दिखाया गया है, फ्लोएम फाइबर यहाँ पर नहीं दिखाया गया है, ठीक है। तो यही है जटिल स्थायी ऊतक। और अब हम आ गए हैं, जी हाँ जी हाँ बिल्कुल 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 हम लोग आ गए हैं जंतु ऊतक में। तो बच्चा लोग यहाँ पर तुमने देख लिया कि यहाँ पर पादप ऊतक हम लोगों ने पढ़ लिया, तो ये हो गया एक तुम्हारा कैसा ऊतक हो गया, अस्थाई ऊतक भी हम लोगों ने पढ़ लिया। और पहला वाला हम लोगों ने क्या पढ़ा था, पहला वाला पढ़ा था विभाज्योतक, तो वो भी पढ़ लिया था। विभाज्योतक में तीन प्रकार के विभाज्योतक हम लोगों ने पढ़ ही लिया। अस्थाई में दो पढ़ लिया, एक पढ़ लिया सरल और दूसरा क्या पढ़ लिया, दूसरा पढ़ लिया अस्थ, सरल अस्थाई ऊतक, और दूसरा क्या पढ़ लिया, जटिल अस्थाई ऊतक। सरल अस्थाई ऊतक भी हम लोगों ने पढ़ लिया, पैरेन्काइमा, कॉलेनकाइमा, स्क्लेरेन्काइमा, और जटिल में पढ़ लिया जाइलम और फ्लोएम। तो इस तरीके से ये वाला क्लासिफिकेशन तुम्हें यहाँ लिखा हुआ तो नहीं है, लेकिन खुद से लिख करके याद कर सकते हो। तो भाई इस तरीके से यहाँ जब है तो आगे इसमें भी तो होगा, जंतु ऊतक में भी तो क्लासिफिकेशन होगा, बिल्कुल। तो जंतु ऊतक भी विभिन्न प्रकार के होते हैं, ठीक है, और उनको भी हम लोगों को पढ़ना है। तो यहाँ देखो, यहाँ जो नाइन्थ क्लास में है जंतु ऊतक को भी अलग-अलग रूप में पढ़ाया गया है। तो सबसे पहला क्या हो गया, एपिथेलियमी ऊतक। जंतु ऊतक में सबसे पहला क्या हो गया, एपिथेलियमी ऊतक, और इसका भी विभिन्न प्रकार है, ठीक है, उसको हम लोग को पढ़ना पड़ेगा। जैसे कि सल्की एपिथेलियम हो गया, घनाकार एपिथेलियम हो गया, स्तंभाकार एपिथेलियम हो गया, स्तरित सल्की एपिथेलियम हो गया, ये सब इसके क्या हो गए, प्रकार हो गए।
दूसरा पढ़ लेंगे संयोजी ऊतक, फिर तीसरा क्या पढ़ लेंगे पेशीय ऊतक, और चौथा हम लोग क्या पढ़ लेंगे तंत्रिका ऊतक। तो ये देख सकते हो चौथा नंबर हो गया तंत्रिका ऊतक। तीसरा नंबर क्या हो गया तुम्हारा, तीसरा नंबर हो गया पेशीय ऊतक। दूसरा नंबर क्या हो गया, दूसरा नंबर हो गया संयोजी ऊतक। और पहला नंबर क्या हो गया, पहला नंबर हो गया तुम्हारा एपिथेलियमी ऊतक। तो यदि हम लोग जंतु ऊतक की बात करें तो जंतु ऊतक ऊतक इस तरीके से हम लोग लिख दें तो ये भी चार प्रकार का होगा, ठीक है, जो हमारे एनसीईआरटी नाइन्थ में पढ़ाया गया है। पहला को एपिथेलियमी ऊतक कहेंगे, दूसरा को संयोजी ऊतक कहेंगे, तीसरा को हम लोग क्या कहेंगे, तीसरा को हम लोग कहेंगे पेशीय ऊतक, और उसका चौथा को क्या कहेंगे, चौथा को हम लोग कहेंगे तंत्रिका ऊतक। तो इस तरीके से ये चार ऊतक पहले हम लोगों को देखना है, एपिथेलियमी, संयोजी, पेशीय एंड तंत्रिका। एपिथेलियमी ऊतक, संयोजी ऊतक, पेशीय ऊतक और तंत्रिका ऊतक। ए भैया इतनी सुन पढ़नी है? नहीं जी नहीं जी नहीं। अब एपिथेलियमी ऊतक कैसा है, ये तुम्हारा ये अलग अलग प्रकार का होगा, ठीक है। अब इसके अलग अलग प्रकार को पढ़ेंगे, ठीक है। फिर संयोजी ऊतक क्या होगा, ये भी अलग अलग प्रकार का होगा, इसको पढ़ेंगे। तो अब इसमें से प्रत्येक जो भी हम लोग पढ़ेंगे उसके चार पांच पॉइंट को हम लोग पढ़ते जाएंगे। फिर पेशीय ऊतक भी तीन प्रकार के होगा तो उसको भी हम लोग पढ़ेंगे। अब फिर तंत्रिका ऊतक के बारे में पढ़ेंगे। तो देखा तुमने इस तरीके से क्लासीफाई करके हम लोग क्या करते हैं, उसको पढ़ते हैं। जैसे मैंने अभी तुरंत दिखाया था जो तुम्हारा एपिथेलियम ऊतक है उसमें सबसे पहले क्या है, सरल सल्की एपिथेलियम, फिर है घनाकार, फिर क्या है स्तंभाकार पक्ष स्तंभाकार है, और फिर चौथा क्या है स्तरित सल्की एपिथेलियम। तो चार प्रकार तुमको दिया है। अब यदि बारहवीं में जाते हो तो भाई नाम बहुत सारा फर्क मिलेगा तुमको, तो उसका टेंशन तुमको लेना नहीं है। उसमें यहीं पे मान लो पाँच, जैसे चार मान लो पढ़ रहे हो, वहाँ पाँच नंबर तक दे देगा। तो बारहवीं और नौवीं में काफ़ी अंतर तुमको देखने को मिलेगा। तो लगभग चीज़ें सेम है, लेकिन कुछ नाम में परिवर्तित मिल, परिवर्तन मिलेगा, कुछ चीज़ ऐड वगैरह उसमें तुमको देखने को जरूर मिलेगा। तो उससे तुमको टेंशन आना नहीं। तुम तो नौवीं में हो, नौवीं का देखो ना जी, बारहवीं में पढ़ोगे कि नहीं कौन जानता है। तो चलो यहाँ पर कुछ बातों को हम लोग पढ़ लेते हैं, और यहाँ पर कुछ खास बातें नहीं दी गई हैं, इसको बस थोड़ा थोड़ा समझने का कोशिश करना, बुझाएगा ज़्यादा नहीं। आगे जब हम लोग एक एक ऊतक के बारे में पढ़ेंगे तो उसी के बारे में चार पांच पॉइंट को याद कर लेना है और थोड़ा समझ भी लेना है। तो जब हम सांस लेते हैं तब हम अपनी छाती की गति को महसूस कर सकते हैं। तो ज़रा सांस लो, सांस छोड़ो। शरीर के ये अंग कैसे गति करते हैं? तो ये जो शरीर के, जैसे कि तुम आ, सांस लिया ना तुमने तो ये सीना फूल गया, फिर ये पचक गया, फिर तुम अपने उंगली को हिलाओ, उंगली हिल रहा है, फिर तुम थोड़ा चलो, तुम चल भी सकते हो। और जब मैं बोल रहा हूँ तो मेरा मुंह पूरा जबड़ा पूरा ये पूरा क्या हो रहा है, पूरा ये हिल रहा है। तो भाई ये कैसे गति करता है, ठीक है, इसके लिए हमारे पास कुछ विशेष कोशिकाएं होती हैं। तो भाई ये गति के लिए हमारे शरीर में क्या है, कुछ विशेष प्रकार की कोशिकाएं होंगी और ये कुछ विशेष प्रकार का ऊतक का भी निर्माण करेगा। और ये जो गति कराने वाला कोशिका है उसको क्या बोलेंगे, पेशी कोशी कहते हैं, पेशीय कोशिकाएं कहते हैं। इन कोशिकाओं के फैलने और सिकुड़ने से हमारे अंगों को क्या मिलता है, गति मिलता है। तो इसके बारे में थोड़ा सा और भी आगे तुमको बताया जाएगा। तो यहाँ से तो एक क्वेश्चन तुम आखिर कर ही सकते हो कि भाई हमारे शरीर को गति कौन कोशिकाएं देती है, तो पेशीय कोशिकाएं देती हैं। और ये पेशीय कोशिकाएं जो हैं फिर ऊतक का निर्माण करेंगी, ठीक है। और हमारा शरीर गति कैसे करता है, जैसे विभिन्न पेशीय गति कैसे होती है, तो ये जो इन कोशिकाओं के द्वारा होती है, ये विभिन्न प्रकार से क्या करते हैं, सिकुड़ते हैं तथा फैलते हैं, और उसके कारण क्या होता है, हमारा शरीर में विभिन्न भागों में गति होती है। जैसे हमारे हृदय का भी धड़कना, तो हृदय में गति होती है कि नहीं होती है, तो वो पेशीय गति है। अब उसमें कौन सा ऊतक होता है, हमारे हृदय में कौन सा ऊतक होता है, हमारे हाथों में कौन सा ऊतक होता है, वो सब हम लोग पढ़ेंगे पेशीय ऊतक में। तो पेशीय ऊतक हम लोग तीन प्रकार के पढ़ेंगे, तो वहाँ पर हम लोग देखेंगे कि हृदय में कौन पेशीय ऊतक होगा, हमारे हाथ पैर में कौन पेशीय ऊतक होगा, और और विभिन्न जगहों पर कौन पेशीय ऊतक होगा, तो वो हम लोग वहाँ देखेंगे। सांस लेते समय हम ऑक्सीजन लेते हैं, यह ऑक्सीजन कहाँ जाता है, तो भाई ये ऑक्सीजन फेफड़ों के द्वारा अवशोषित कर लिया जाता है तथा हमारे खून में, रक्त में चल जाकर शरीर के सभी कोशिकाओं तक पहुंचता है। तो यहाँ पर यदि हम लोग इस तरीके से हमारा ये फेफड़ा हो गया, ठीक है, तो हम लोग जब यहाँ से सांस लेंगे तो सांस यदि हम लोग लेंगे तो सांस के रूप में ये ऑक्सीजन जो गया ना यहाँ पर, तो यहाँ पर देखोगे कि ये हमारा जो आ, ये जो हमारा फेफड़ा है उसमें छोटे छोटे एल्वियोलाई इस तरीके से रहते हैं, ठीक है।
कूपिकाएं जिसको बोलते हैं। तो ये ऑक्सीजन जब हम सांस लेते हैं तो ऑक्सीजन के द्वारा ये ऑक्सीजन कहाँ पहुंच जाता है? कूपिकाओं में पहुंच जाता है, इसी कूपिका में पहुंच जाएगा। और जब इस कूपिका में ऑक्सीजन पहुंचेगा तो इसके चारों ओर रक्त नलिका होगा, तो ये फिर कहाँ चल जाएगा? रक्त नलिका में चल जाएगा। और रक्त नलिका से होते हुए फिर हमारे पूरे शरीर में ये कहाँ चला जाएगा? ऑक्सीजन पहुंच जाएगा। देखा तुमने? तो भाई ये जो कूपिका होता है उससे होकर रक्त कहाँ चला गया? ऑक्सीजन जो है वो कहाँ चला गया? रक्त में चला गया। तो अब ये कूपिका का जो दीवार है, ये वाला जो दीवार है, ये बहुत यदि मोटा होता, क्या होता? मोटा, तो क्या ये ऑक्सीजन इधर जा पाता? नहीं जा पाता। इसलिए देखो कि ये कूपिकाओं का जो दीवार है बहुत पतला होता है, महीन होता है, यानी एक कोशिका का ही बना होता है। एक कोशिका का लेयर मतलब इस तरीके से होगा। और तुम जानते हो ये कौन सा ऊतक कहलाता है? ये होता है एपिथेलियमी ऊतक। तो देखो यही मैं दिखा रहा हूँ, ये देखो ना यहाँ पर, ये देखो ये जो शल्की एपिथेलियम ऊतक है ना, यही होता है वहां पर कूपिका में। और इस तरीके से ये कूपिका में होगा ना, इस तरीके से कूपिका जो होगा उसमें ये ऑक्सीजन को फिर कहाँ चल जाएगा? ये ब्लड में हमारा चल जाएगा, खून में चल जाएगा ऑक्सीजन, और हमारे खून में चल जाएगा ऑक्सीजन, और उसके द्वारा शरीर के विभिन्न भागों में पहुंच जाएगा। समझ में आ रहा है? तो यानी कि ये जो है इसका संरचना क्या है? बहुत पतला होगा। तो यही सब क्या है, ऊतक का निर्माण कर रहा है, यही सब है, और क्या है, कुछ खास नहीं है, बस याद रखते जाना है। अब देखो माइटोकॉन्ड्रिया का कार्य इस प्रश्न का हल के लिए एक संकेत देता है जिसके बारे में हम पहले पढ़ चुके हैं। इतना ही कंफ्यूज कर देंगे नहीं बुक महाराज कि तुम एकदम बुक पढ़ना छोड़ दीजिएगा। अब माइटोकॉन्ड्रिया को कह रहे हैं यहाँ पर घुसेड़ रहे हैं, सब चीज़ें एक चीज एक के दिन पढ़ा देंगे। अरे भैया माइटोकॉन्ड्रिया, खैर तुम तो जानते हो कि माइटोकॉन्ड्रिया में क्या होता है, ग्लूकोज जो है वो माइटोकॉन्ड्रिया में पूर्ण रूप से टूटता है। देखो यही कोशिका है, यदि कोशिका, तो इसमें माइटोकॉन्ड्रिया है और माइटोकॉन्ड्रिया में ही क्या होता है, ग्लूकोज पूर्ण रूप से टूटेगा और यहाँ ऊर्जा का प्राप्ति होगा। और ग्लूकोज को पूर्ण रूप से टूटने के लिए ऑक्सीजन की जरूरी पड़ती है और ये ऑक्सीजन हमें श्वसन से मिलता है, मतलब श्वसन से नहीं मिलता है, मतलब सांस लेने से मिलता है। सांस लेने से ये ऑक्सीजन हमें मिलता है, ठीक है।
तो रक्त अपने साथ विभिन्न पदार्थों को शरीर में एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाता है। उदाहरण के लिए यह भोजन और ऑक्सीजन को सभी कोशिकाओं तक पहुंचाता है। तो ये तो हम लोगों ने कई बार पढ़ लिया, चैप्टर के शुरू में भी पढ़ा था कि रक्त का कार्य क्या है। तो हम लोगों ने देखा था कि रक्त क्या करता है, जो भोजन है तुम्हारा पचा हुआ भोजन है, या फिर तुम्हारा ऑक्सीजन है, या फिर तुम्हारा जो आ, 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 जो वर्ज्य पदार्थ कहते हैं उसको भी, हानिकारक पदार्थ जो होते हैं कुछ कुछ, उसको भी एक जगह से दूसरे जगह में शरीर में ले जाता है। देखो यहाँ लिखा भी यह शरीर के सभी भागों से अपशिष्ट पदार्थ, देखो यही वर्ज्य पदार्थ या हानिकारक अपशिष्ट पदार्थ को एकत्र करता है और यकृत तथा वृक्क तक उत्सर्जन के लिए पहुंचाता है। तो यहाँ रक्त का कार्य भी कुछ कुछ दिया है। अब देखो, रक्त और पेशियां दोनों ही हमारे शरीर में पाए जाने वाले ऊतकों के उदाहरण हैं। तो रक्त भी क्या है, यह भी ऊतक का उदाहरण है। तो रक्त को कहाँ पढ़ना है, ये देखो संयोजी ऊतक में रक्त को हम लोगों को पढ़ना है। पेशीय ऊतक यहाँ पढ़ना है। एपिथेलियमी ऊतक, जैसे कि हम लोगों ने सरल शल्की एपिथेलियम पढ़ा, यहाँ देखो शल की एपिथेलियम यहाँ पे पढ़ा। तो देखा इसके बारे में थोड़ा सा बताया, रक्त के बारे में थोड़ा सा बताया, पेशी ऊतक के बारे में पढ़ाया। तंत्रिका ऊतक शुरू में ही बताया, मैं हम लोगों ने पढ़ा ही है कि शरीर में जो इंफॉर्मेशन है वह एक जगह से दूसरे जगह किसके द्वारा जाता है, तो तंत्रिका ऊतक के द्वारा जाता है। तो ये सब हम लोग पढ़ ही रहे हैं। उनके कार्य के आधार पर हम विभिन्न प्रकार के जंतु ऊतकों के बारे में विचार कर सकते हैं, जैसा कि एपिथेलियमी ऊतक, दूसरा है संयोजी ऊतक, तीसरा है पेशी ऊतक और चौथा क्या है तंत्रिका ऊतक। तो पूछेगा कि जंतु ऊतक के प्रकार को लिखिए, तो धड़धड़ा के एकदम खटखटा के एकदम फटफटा के एकदम लिख दीजिएगा। पहला एपिथेलियमी ऊतक, दूसरा संयोजी ऊतक, तीसरा पेशी ऊतक और चौथा है तंत्रिका ऊतक। जी हाँ, और ये बस इतना ही है नहीं, इसके भी प्रकार हैं भैया, इसके भी प्रकार है। जैसे एपिथेलियमी के प्रकार कितने हो गए, तो यहाँ जो पढ़ाया गया है सबसे पहले पढ़ाया गया है सरल शल्की एपिथेलियम, दूसरा क्या पढ़ाया गया है घनाकार एपिथेलियम, तीसरा स्तंभाकार एपिथेलियम और चौथा क्या है स्तरित शल्की एपिथेलियम। तो चार गो हो गया। अब पेश, अब तुम्हारा संयोजी ऊतक अलग अलग प्रकार का है वो पढ़ना है, जैसे रक्त हो गया, हड्डी हो गया, अस्थि हो गया, उपास्थि हो गया, ये सब पढ़ना है। पेशीय ऊतक क्या है ये भी तीन प्रकार का पढ़ लेना है। फिर तंत्रिका ऊतक भी अलग से पढ़ा दिया गया है। इस तरीके से अब हम लोग आ गए हैं सबसे पहला पे, और यह है एपिथेलियमी ऊतक। तो एपिथेलियमी ऊतक चार गो तुमको पढ़ना है।
अब क्या पढ़ना है चारों के बारे में? तो इसके बारे में दो तीन लाइन स्ट्रक्चर यानी संरचना तथा कुछ कार्य तथा कहाँ पाया जाता है, ये तीन चार पांच पॉइंट कर करके पढ़ लेना है, बस हो जाएगा भैया, काम चल जाएगा। और याद करना है, ये जो सारा जो बात हो रहा है ना उसको याद करना है। तो पहला हो गया एपिथेलियमी ऊतक। तो जंतु के शरीर को ढकने या बाह्य रक्षा प्रदान करने वाला ऊतक कौन सा है? एपिथेलियमी ऊतक है। तो देखोगे जो हमारे शरीर को ढकने का कार्य करता है भीतर से और बाहर से, जैसे हमारा त्वचा क्या है? एपिथेलियमी ऊतक है। ठीक है, तो तुमसे तो सबसे पहला पॉइंट यही हो गया कि एपिथेलियमी ऊतक कैसा ऊतक है, या फिर ऑब्जेक्टिव में पूछ देगा कि जंतु को ढकने या बाह्य रक्षा प्रदान करने वाले निम्न में से कौन ऊतक हैं, बताइए। पहला है एपिथेलियमी संयोजी पेशी और तंत्रिका, तो आपको उत्तर देना होगा एपिथेलियमी ऊतक। एक और क्वेश्चन क्वेश्चन आएगा, बोलेगा कि हमारे शरीर में जो सूचना है उसको एक जगह से दूसरे जगह पहुंचाने वाले ऊतक का नाम बताइए, तो आपको यहाँ पे बताना होगा तंत्रिका ऊतक। जी हाँ, तो एपिथेलियमी ऊतक हम लोग पढ़ रहे थे। एपिथेलियम ऊतक शरीर के अंदर स्थित बहुत से अंगों और गुहिकाओं को ढकता है। तो मैंने क्या बताया, ये शरीर के बाहर भी उपस्थित है और शरीर के क्या है, अंदर भी उपस्थित है। जैसे तुमने कटे हुए बकरे को देखा होगा तो उसके भीतर वाले भाग को देखोगे तो लाल रंग का पूरा आवरण होता है। ये अपना मुंह को खोल दो तो मुंह के अंदर देखोगे तो जो तुम्हारा गाल है ना, गाल, तो गाल के अंदर देखोगे तो लाल रंग का गाल तुमको दिखेगा, गुलाबी रंग का गाल दिखेगा। तो ये क्या है, ये तुम्हारा उसके ऊपर एक लेयर है एपिथेलियमी ऊतक का। ये भिन्न भिन्न प्रकार के शारीरिक तंत्रों को एक दूसरे से अलग करने के लिए अवरोध का निर्माण करते हैं। यदि कभी एपिथेलियम ऊतक के बारे में तीन चार पॉइंट हो गया तो पहला पॉइंट तो यही लिख सकते हो कि जंतु के शरीर को ढकने और बाह्य रक्षा के लिए। दूसरा, अंदर के स्थित बहुत से अंगों और गुहिकाओं को ढकते हैं। तीसरा, ये शरीर के विभिन्न तंत्रों को एक दूसरे से अलग करते हैं। अब देखो, त्वचा, मुंह, आहार नली, रक्तवाहिकाएं, नली का अस्तर, फेफड़ों की कूपी का जो अभी बात हम लोगों ने किया था, वृक्कीय नली आदि सभी एपिथेलियम ऊतक से बने होते हैं। तो ये चौथा पॉइंट लिख सकते हो। क्वेश्चन पूछेगा एपिथेलियम ऊतक के बारे में चार पॉइंट लिखिए, तो ये लिख देना। एपिथेलियमी ऊतक की कोशिकाएं एक दूसरे से सटी होती हैं और एक अनवरत परत का निर्माण करते हैं।
तो देख सकते हो एपिथेलियमी ऊतक एक दूसरे से क्या है, उसकी कोशिकाएं एकदम सटी हुई है और एक अनवरत परत का क्या कर रही हैं, निर्माण कर रही हैं। अब यहाँ पर अब हम लोग पढ़ेंगे कि एपिथेलियम ऊतक है वो अलग अलग प्रकार का होता है। तो इन परतों के बीच चिपकाने वाले पदार्थ कम हो, होते हैं तथा कोशिकाओं के बीच बहुत कम स्थान होता है। तो ये चौथा पांचवा पॉइंट बना करके लिख सकते हो। स्पष्टतः जो भी पदार्थ शरीर में प्रवेश करता है या बाहर निकलता हुआ एपिथेलियम की किसी पर, परत से होकर अवश्य गुजरता है, ये छठा पॉइंट लिख सकते हो। इसके फलस्वरूप विभिन्न प्रकार की एपिथेलियमी कोशिकाओं के बीच के पारगम्य शरीर के तथा बाहरी आवरण और शरीर के विभिन्न अंगों के बीच पदार्थ के आदान प्रदान में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। सातवां पॉइंट लिख सकते हो कि इसके द्वारा विभिन्न अंगों के बीच पदार्थों का आदान प्रदान होता है एपिथेलियमी ऊतक के द्वारा। सामान्यतः सभी एपिथेलियमों का को एक बाह्य रेशेदार आधार झिल्ली उसे नीचे रहने वाले ऊतकों से अलग करते हैं। तो इतनी बात तुम यहाँ पर लिख सकते हो, कुछ समझ में नहीं भी आया होगा तो हटाओ उसको, दिमाग खराब नहीं करने का जरूरी है। अब हम लोग को सीधे सीधे बढ़ना, एक एक अब ऊतक के बारे में थोड़ा थोड़ा बात हम लोग देख लेंगे, ठीक है। तो यहाँ देख सकते हो छः दशमलव नाइन में विभिन्न एपिथेलियमी ऊतक के संरचनाओं को दिखाया गया जो कि विभिन्न प्रकार की होती हैं, जो उनके कार्यों पर निर्भर करती हैं। जैसे कि सबसे पहला नंबर आ गया तुम्हारा ये वाला। तो उदाहरण के लिए कोशिकाओं में रक्त नलिका अस्तर या कूपिका, कूपिका समझ रहे हो ना, मैंने बताया फेफड़ा में होगा, जहां पदार्थों का संवहन वर्णात्मक पारगम्य झिल्ली द्वारा होता है, वहां पर चपटी एपिथेलियम ऊतक कोशिकाएं होती हैं और इसको सरल शल्की एपिथेलियम कहते हैं। ये हो गया पहला सरल शल्की एपिथेलियम, ठीक है। सरल शल्की एपिथेलियम के बारे में तुमको बताया है। तो क्या बताया है कि ये क्या होती हैं, चपटी कोशिकाओं की बनी होती हैं। ये किसकी बनी होती हैं, चपटी कोशिकाओं की बनी होती हैं। दूसरा, ये क्या कर, कहाँ कहाँ पाई जाती हैं, तो रक्त नलिका का स्तर या कूपिका में पाई जाती हैं। दो पॉइंट बन गया। तीस, अरे पॉइंट बनाना है तुमको, दिमाग अपना नहीं खराब करना है। तीसरा, ये पदार्थों के आवागमन जहां पर होता है वहां पर पाई जाती हैं। और ये चौथा पॉइंट डी देख रहे हो, एकदम हर एक लाइन पॉइंट बनता है। ये अधिकतर पतली और चपटी होती हैं तथा कोमल अस्तर का निर्माण करती हैं। चार पॉइंट बन गया। या अस्तर मतलब क्या होता है, लेयर जो बन रहा है वही अस्तर होता है। ये कोमल होती हैं, पतली होती हैं, चपटी होती हैं। आहार नली तथा मुंह के अस्तर सरकी एपिथेलियम से ढका होता है। एक और उदाहरण हो गया, तो इसको ई बना दो। अरे भाई पॉइंट पॉइंट है, जितना पॉइंट लिख दीजिए।
शरीर का रक्षात्मक कवच अर्थात त्वचा इसी शल्की एपिथेलियम से बना होता है। त्वचा की एपिथेलियम कोशिकाएं इनको कटने तथा फटने से बचाती है, लेकिन ये कई परतों की होती है और इसको हम लोग बोलते हैं अस्तरित शल्की एपिथेलियम। तो ये दूसरा नंबर का है तुम्हारा अस्तरित। हम लोगों ने पढ़ा ना, पहला है तुम्हारा शल्की एपिथेलियम, दूसरा है अस्तरित शल्की एपिथेलियम। तो देखो यहाँ ये हो गया तुम्हारा पहला नंबर शल्की एपिथेलियम और दूसरा हो गया तुम्हारा अस्तरित शल्की एपिथेलियम। फिर यहाँ तीसरा है तुम्हारा घनाकार और चौथा क्या है स्तंभाकार। इन्हीं चार के बारे में हम लोग को क्या कर लेना है, पढ़ लेना है। तो ये भी शल्की एपिथेलियम है, लेकिन कई स्तर में बना हुआ है, कई लेयर है इसका। तो इसका लेयर ऐसा क्यों है? अरे भाई ये हमारे त्वचा में है, बाह्य त्वचा में। यदि बाह्य त्वचा में है तो बाहरी वातावरण से हमें क्या करेगा, सुरक्षा देगा। और बाहरी वातावरण सुरक्षा देने के कई परतों के पैटर्न के रूप में ये क्या होता है, व्यवस्थित होता है। तो ये है त्वचा, और त्वचा किससे बना हुआ है, अस्तरित एपिथेलियम से बना हुआ है, अस्तरित शल्की एपिथेलियम से। ये क्या करेगा, शरीर की रक्षा करेगा, कटने फटने से बचाएगा, इस तरीके से ये हमारी रक्षा करेगा। ओह चलो भाई दो वो तो हो गया। तो अब जो बचा है, अब दो और बचा है तो उसके बारे में भी पढ़ लेते हैं। तो देख सकते हो जहां अवशोषण और स्राव होता है, जैसे आंत के भीतरी स्तर में स्राव होता है, वहां लंबी एपिथेलियम कोशिकाएं मौजूद होती हैं और यह स्तंभाकार एपिथेलियम एपिथेलियम अवरोध को पार करने में सहायता प्रदान करती हैं। तो देखा अब हम लोग क्या पढ़ रहे हैं, अब हम लोग पढ़ रहे हैं अपना तीसरा स्तंभाकार एपिथेलियम। तो देख सकते हो यही है स्तंभाकार एपिथेलियम, ठीक है। तो स्तंभाकार एपिथेलियम क्या बोल रहा है कि आंत के भीतरी स्तर में ये क्या होता है, मिलता है या पाया जाता है। और यहाँ पर देख सकते हो यह स्तंभाकार एपिथेलियम एपिथेलियमी अवरोध को पार करने में सहायता प्रदान करती है। अब देखना श्वास नली, जहां से हम लोग श्वास लेते हैं, तो श्वास नली में देखोगे कि श्वास नली में आ, जैसे ये मान लो कि श्वास नली है तुम्हारा, तो इसमें क्या होगा, जब हम लोग सांस लेते हैं, ये देखो ये है श्वास नली, तो यहाँ जब श्वास हम लोग लेते हैं तो श्वास में क्या होगा, तुम्हारा बहुत सारे ऐसे ऐसे पदार्थ भी चले जाएंगे, जैसे धूल हो गया या फिर क्या हो गया तुम्हारा आ, कुछ कुछ मान लो बैक्टीरिया हो गया, इस तरीके की चीज़ें भी जाएंगी। तो वहाँ पर क्या होता है, सीलिया या बोलेंगे सीलिएटेड एपिथेलियम उत्तक पाया जाता है, जो कि क्या होता है, स्तंभाकार सीलिएटेड एपिथेलियम।
और ये क्या करेगा, कोशिकाओं की सतह पर बाल जैसी रचनाएं होती हैं, ये पक्षमाभ गति कर सकते हैं तथा इनकी गति श्लेष्मा को आगे स्थानांतरित करके साफ करने में सहायता करती है। इस तरीके से यहाँ पर थोड़ा सा और पढ़ देता हूँ। इस तरीके से ये पक्षमाभी स्तंभाकार एपिथेलियम कहलाती हैं, ठीक है। तो स्तंभाकार तुमने देखा, तो स्तंभाकार जैसे हम लोगों ने क्या देखा कि ये क्या होगा, जैसे कि आंत में होगा, ठीक है, आंत में ये देखो ये हो गया तुम्हारा आमाशय, और फिर यहाँ पर तुम्हारा आंत होता है ना, तो आंत में पाया जाता है, ठीक है। और साथ ही साथ ये हम लोगों ने देखा कि श्वास नली में, श्वास नली में स्तंभाकार एपिथेलियम होती है, उसमें पक्षमाभी एपिथेलियम पाया जाता है, यानी कि उसमें सीलिया वाला पाया जाता है, और उसी को बोलेंगे जिसमें सीलिया प्रेजेंट होता है उसको बोलेंगे सीलिएटेड या फिर बोलेंगे पक्षमाभी स्तंभाकार एपिथेलियम, ठीक है। तो ये तुम्हारा कहाँ पाया जाएगा, ये तुम्हारा श्वास नली में पाया जाएगा। तो हो गया ना, तो स्तंभाकार में ही पक्षमाभी स्तंभाकार एक एक्स्ट्रा ऐड हो गया, ये याद रखना, अलग से इसको नहीं पढ़ाया गया है। तो भैया तीसरा भी हो गया। तो चौथा क्या हो गया, चौथा है घनाकार एपिथेलियम। अब ये कहाँ पाया जाएगा, तो पहले यहाँ पर हम लोग देख लेंगे, घनाकार ये वाला है, तो ये वाला कहाँ पाया जाएगा, तो देख सकते हो कहाँ कहाँ पाया जाएगा। तो वृक्कीय नली में, वृक्क का जो नली होता है यानी किडनी का जो नली होता है वहां पर, लार ग्रंथि में, मुंह में हमारा क्या होता है लार ग्रंथि होता है, इसको बोलते हैं सलाइवरी ग्लैंड, वहां पाया जाएगा, उसकी नली में पाया जाएगा और उसके नली के अस्तर का निर्माण करता है। तो बेसिकली ये नली के अस्तर लाइनिंग को बनाता है, जहां यह उसे यांत्रिक सहायता प्रदान करता है और क्या करता है, यांत्रिक सहायता उसको देता है। तो ये एपिथेलियम कोशिकाएं प्रायः ग्रंथि कोशिकाओं के रूप में अतिरिक्त विशेषता अर्जित करती हैं, जो एपिथेलियमी ऊतक की सतह पर पदार्थ का स्राव कर सकती हैं। तो ये क्या करते हैं, पदार्थों के स्राव को करते हैं। जैसे कि देख सकते हो लार ग्रंथि से जो तुम्हारा सलाइवरी ग्लैंड है उससे लार निकलता है। कभी कभी एपिथेलियमी ऊतक का कुछ भाग अंदर की ओर मुड़ा होता है तथा एक बहुकोशिकीय ग्रंथि का निर्माण करता है। यह ग्रंथिल एपिथेलियम कहलाता है। तो कुछ एपिथेलियम ऐसे होते हैं जिनको हम लोग ग्लैंडुलर एपिथेलियम के नाम से जानते हैं। वह भी क्या होता है, बहुत सारे पदार्थों का क्या करेगा, स्राव करेगा और ये ग्रंथि का निर्माण करता है एपिथेलियम, ठीक है। तो देखा तुमने इस तरीके से ये एक एक्स्ट्रा और हो गया, तो इसका भी इसी में समाहित करके पढ़ा दिया गया है। तो अब आ गया हमारा संयोजी ऊतक। तो संयोजी ऊतक जैसे सबसे पहले हम लोगों ने रक्त के बारे में पढ़ लिया था कि रक्त क्या है, एक प्रकार का संयोजी ऊतक है।
इस तरीके से अस्थि है, उपास्थि है, वह भी क्या है, संयोजी ऊतक है, ठीक है। फिर कंडरा है, स्नायु है, वह भी क्या है, संयोजी ऊतक है। तो ये सब चीज़ हम लोग पढ़ने वाले हैं। तो रक्त एक प्रकार का संयोजी ऊतक है। संयोजी ऊतक मतलब कनेक्टिव tissue. इसे संयोजी ऊतक क्यों कहते हैं? क्योंकि भाई शरीर के सारे भागों में ये फैला हुआ है और ये क्या करेगा, पदार्थों को एक जगह से दूसरे ले, जगह ले जाएगा, तो वो क्या कर रहा है, सबको कनेक्ट करके रखा है, इसलिए इसको कनेक्टिव tissue कहते हैं। संयोजी नहीं बुझा रहा है तो याद रखो कनेक्टिव tissue. इस अध्याय की भूमिका में इस संबंध में एक संकेत दिया गया है। तो क्या कर रहा है, पूरे शरीर को एक से एक दूसरे से कनेक्ट कर रहा है। आइए अब हम इस तरह के ऊतक के बारे में विस्तृत जानकारी लें। तो संयोजी ऊतक की कोशिकाएं आपस में कम जुड़ी होती हैं और अंतरा कोशिकीय अधात्री में धंसी होती हैं। तो ये पहला पॉइंट संयोजी ऊतक के बारे में। तो संयोजी ऊतक में क्या होगा, सबसे पहले तो एक अधात्री होगा, इस तरीके से क्या होगा, एक मैट्रिक्स होगा और इसी में कोशिकाएं क्या होंगी, निलंबित होंगी, धंसी होंगी इस तरीके से। इस प्रकार से जो ऊतक का निर्माण होता है उसे हम लोग क्या बोलते हैं, संयोजी ऊतक। तो अलग अलग प्रकार के संयोजी ऊतक हैं। जैसे सबसे पहला क्या हो गया, रक्त हो गया। सबसे पहला क्या हो गया, रक्त हो गया। तो रक्त में अधात्री और कोशिकाएं दोनों पाई जाएंगी। अब इसी तरीके से यदि हम लोग बात करें तुम्हारा अस्थि यानी हड्डी की, तो हड्डी में भी अधात्री होगा और उसमें भी हड्डी का कोशिका पाया जाएगा। यदि हम लोग बात करें उपास्थि की, तो उसमें भी अधात्री होगा और उसमें भी कोशिका पाया जाएगा। अधात्री और कोशिका से मिलकर के बना होगा। तो ये वाला पॉइंट बहुत महत्वपूर्ण है कि यहाँ पर इस तरीके का जो संयोजी ऊतक होता है ना, उसमें मैट्रिक्स होता है और उस मैट्रिक्सवा में कोशिकाएं धंसी हुई रहती हैं इस तरीके से, और ये कोशिका एक दूसरे से ऐसा जुड़ा हुआ नहीं रहता, कोशिका ऐसे धंसा हुआ, ऐसे ऐसे धंसा हुआ रहता है, ठीक है। तो यह अधात्री जेली की तरह तरल। अब अधात्री कैसा हो सकता है, मैट्रिक्स कैसा हो सकता है, तो जेली जैसा तरल हो सकता है, सघन हो सकता है, और हड्डी में क्या होगा, कठोर भी होगा। अधात्री की प्रकृति विशिष्ट संयोजी ऊतक के कार्य के अनुसार बदलती है। तो जैसा संयोजी ऊतक होगा ना, ऐसा ही अधात्री होगा, समझ गए। अब रक्त में देख सकते हो, रक्त में जैसे हम लोग बोले रक्त, तो रक्त में दो भाग हो गए, मैंने बताया कि पहला होगा अधात्री और दूसरा क्या हो गया तुम्हारा यहाँ पर कोशिका। तो यहाँ जो अधात्री के रूप में है ये तरल भाग होता है, इसको बोलते हैं प्लाज्मा। देखो यहाँ पर लिखा हुआ है प्लाज्मा।
और इसी में अलग अलग कोशिका क्या होता है, धंसा होता है। जैसे आरबीसी हो गया तुम्हारा, डब्ल्यूबीसी हो गया तुम्हारा, और ब्लड प्लेटलेट्स हो गया तुम्हारा, ठीक है। तो प्लाज्मा हो गया, उसमें आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, ब्लड प्लेटलेट्स हो गया तुम्हारा, इसमें धंसा हुआ होगा। तो इस तरीके से तुम देख सकते हो ये अधात्री हो गया, जिसमें क्या हो गया, कोशिकाएं क्या होती हैं, धसी हुई होती हैं। जी हाँ, तो अब देखो, तो प्लाज्मा में लाल रक्त कणिकाएं, ये देखो कणिका बोलता है, कोशिका नहीं बोलता है, इसको कणिका याद रखना। श्वेत कई जगह कोशिका भी लिख देता है। श्वेत रक्त कणिकाएं तथा ब्लड प्लेटलेट्स निलंबित होते हैं, लटके हुए रहते हैं, धसे हुए रहते हैं, याद रखना। तीन चीज इसमें पाया जाएगा। अब देखो प्लाज्मा, यदि प्लाज्मा की बात करें तो मुख्य रूप से इसमें जल होता है, और जल के अलावा क्या होता है, प्रोटीन होगा, नमक होगा, हार्मोन होगा, और भी तरीके के इसमें क्या होंगे, मिनरल्स होंगे, बहुत सारी चीज़ इसमें पाया जाता है। अब रक्त क्या करता है भाई, तीन जगह पढ़ा दिया गया है रक्त क्या करता है। रक्त गैस का आदान प्रदान करता है, शरीर में पचे हुए भोजन को ले जाता है, हार्मोन को ले जाता है, उत्सर्जित पदार्थ को शरीर में एक जगह से दूसरी जगह ले जाता है। तो कितना बार और पढ़ाएगा, बीस बार पढ़ाएगा। अब चलो यहाँ देखो, यहाँ पर देखो, यहाँ पर तुम्हारा चित्र दिख रहा है तुमको, संयोजी उत्तकों के प्रकार। तो विभिन्न रक्त कणिकाएं, यहाँ देखो ए में कहाँ गया, ए ए ए ए ए, देखो ए में विभिन्न रक्त कणिकाओं को यहाँ पर दिखाया गया है, ठीक है। तो ये विभिन्न श्वेत रक्त कणिकाएं, तो विभिन्न श्वेत रक्त कणिकाओं को यहाँ दिखाया गया है, जैसे कि न्यूट्रोफाइल है, एसिनोफाइल है, ठीक है। तो ये वाला अब तुमको इतना याद करना है, मोनोसाइट है, ठीक है। जितना याद करना है नहीं, जितना याद हो सके उतना ही याद करना है। अब देखो तुम्हारा यहाँ पर संहत अस्थि, बी में अस्थि को दिखाया गया, किधर है बी भाई, देखो ये अस्थि को यहाँ पर दिखाया गया है, है ना। लाल रक्त कणिका को यहाँ पर इस तरीके से देखो दिखाया गया है, जिसमें केंद्रक तुम्हारा कहीं दिखने को नहीं मिलेगा, है ना। सी में किसको दिखाया गया है, सी में कचाभ उपास्थि को दिखाया गया है। देखो यहाँ सी में उपास्थि को दिखाया गया है, और यहाँ पर ये भाग है कॉन्ड्रोसाइट्स कहते हैं, जो कि कचाभ अधात्री है, ठीक है, इसको याद कर सकते हो। फिर यहाँ पर एडिपोसाइट वसा, इसको वसा उत्तक बोलेंगे, एडिपोसाइट को दिखाया गया है यहाँ पर, ठीक है। और यहाँ पर तुमको लास्ट में एरियोलर ऊतक को दिखाया गया है। तो यही सब हम लोग को समझना है। पहले रक्त के बारे में हम लोगों ने देख लिया, फिर अस्थि उपास्थि के बारे में देख लेंगे, फिर वसा में ऊतक और एरियोलर ऊतक के बारे में देख लेंगे। इन्हीं सब चीज़ों के बारे में हम लोगों को देखना है। तो भाई अब अब सबसे पहला किसको देखा हमने, रक्त को देख लिया। अब दूसरा हम लोग देखेंगे अस्थि को। तो अस्थि भी क्या है, संयोजी ऊतक का एक अन्य उदाहरण है।
तो भाई जो तुम्हारा संयोजी ऊतक है वह भी विभिन्न प्रकार के होंगे। तो उसका अधात्री और उसमें लटके हुए जो कोशिका हैं, जो कोशिका निलंबित है, जो कोशिका उसमें धंसे हुए हैं, उसके आधार पर अलग अलग प्रकार के संयोजी ऊतक होंगे। तो सबसे पहला तो रक्त हम लोगों ने समझ लिया। दूसरा अस्थि है, यह हमारे पंजर का निर्माण कर शरीर को आकार प्रदान करता है। मैंने क्या सिखाया है, हर एक चीज के बारे में दो चार लाइन याद रखना है। तो अस्थि जैसे ही हो गया तो पहला लाइन याद रखो कि यह क्या है, एक संयोजी ऊतक है। यह अस्थि पंजर का निर्माण करेगा, यह मांसपेशियों को सहारा देगा और शरीर के मुख्य अंगों को सहारा देगा। इसके बिना हमारा शरीर का जो आकार आकृति है वो नहीं रहेगा। यह ऊतक मजबूत और कठोर होता है। देखा कितना सारा पॉइंट बन गया, चार पॉइंट तो ऐसे ही बन गया। अस्थि कार्यों के लिए इन गुणों का उपयोग है। अस्थि कोशिकाएं कठोर अधात्री में धसी होती हैं जो कैल्शियम तथा फास्फोरस के बने होते हैं। ये डायरेक्ट क्वेश्चन तुम्हारा हो गया। तो इसका जो अधात्री है, अधात्री किसका बना होता है, कैल्शियम तथा फास्फोरस का बना होता है। सीए तथा फास्फोरस का ये बना होगा और उसी में अस्थि कोशिकाएं क्या होंगी, धंसी हुई रहेंगी और इस कारण से ये बहुत कठोर होगा, याद रखना है। दो अस्थि आपस में एक दूसरे से एक अन्य संयोजी ऊतक जिसे स्नायु कहते हैं उसके द्वारा जुड़ी होती हैं। तो यहाँ से अब आ गया तुम्हारा दूसरा, ये आ गया तीसरा, तीसरा हो गया स्नायु। तब स्नायु क्या है, तो जब दो दो अस्थियों को जोड़ने वाला संयोजी ऊतक को क्या कहते हैं, स्नायु कहते हैं। अब देखो यह ऊतक बहुत लचीला एवं मजबूत होता है। स्नायु में अधात्री बहुत कम होती है और अस्थियों को अस्थियों से जोड़ती हैं। तो यहाँ पर स्नायु क्या करता है, हड्डी को हड्डी से जोड़ने का काम करता है, ये बात याद रखना। और इसके बाद दूसरा है कंडरा, जिसको टेंडन भी कहते हैं। तो ये हो गया चौथा प्रकार का। तो स्नायु और कंडरा में तुमको कई बार अंतर देता है। तो देखो ये हो गया तुम्हारा हड्डी। अब इसी हड्डी से दूसरा हड्डी जो जुड़ रहा है इसको बोलते हैं स्नायु। क्या बोलेंगे, स्नायु के द्वारा हड्डी से हड्डी जुड़ेगा। अब देखो कि जो मांसपेशी है वो हड्डी से कैसे जुड़ा रहेगा, तो वो कंडरा के द्वारा जुड़ा रहेगा। तो कंडरा एक अन्य प्रकार का संयोजक ऊतक है जो अस्थियों से मांसपेशियों को जोड़ता है। तो यदि आपको एग्जाम में आ गया कि कं स्नायु और कंडरा में अंतर लिखिए, तो यही सब पॉइंट आपको लिखना होगा कि स्नायु में हड्डी से हड्डी को स्नायु जोड़ता है और कंडरा हड्डी को मांसपेशी से जोड़ता है। कंडरा मजबूत तथा सीमित लचीलेपन वाले रेशेदार ऊतक होते हैं।
तो कंडरा के बारे में लिख देंगे कि ये कम लचीलेपन वाला होता है तथा सीमित लचीलेपन वाला होता है तथा रेशेदार ऊतक का बना होता है, जबकि स्नायु में लिख देंगे कि अधात्री इसमें बहुत कम होता है। इस प्रकार से दो तीन अंतर हम लोग करके लिख देंगे। अब इसके बाद आता है उपास्थि, जो तुम्हारे नाक का हड्डी है, तुम्हारा कान का हड्डी है, ये सब क्या होता है, उपास्थि होता है। तो यह एक अन्य प्रकार का संयोजी ऊतक है। तो ये पांचवा नंबर हो गया। और बोलो पांच कैसे हो गया, गिन के दिखा देते हैं, लीजिए। पहला हो गया रक्त, दूसरा हो गया अस्थि, तीसरा हो गया तुम्हारा स्नायु, चौथा हो गया तुम्हारा कंडरा, पांचवा क्या हो गया उपास्थि। तो अब यहाँ से भी क्वेश्चन आता है कभी कभी कि अस्थि और उपास्थि के बीच में अंतर करिए, तो इसमें कुछ खास अंतर नहीं है। तो जिसमें कोशिकाओं के बीच पर्याप्त स्थान होता है, इसकी ठोस अधात्री प्रोटीन और शर्करा की बनी होती हैं। तो भाई हड्डी जो होता है वह लचीला नहीं होता है, उपास्थि लचीला होता है। हड्डी जो होता है उसका आधात्री कैल्शियम और फास्फोरस का बना होता है, लेकिन उपास्थि में आधात्री प्रोटीन और शर्करा का बना होता है। हो गया ना दो अंतर। हड्डी हमारे अस्थि पंजर का निर्माण करता है, लेकिन जो उपास्थि है वो कई जगहों पर पाया जाता है, जैसे जोड़ वाले स्थान में, हड अस्थियों के जोड़ का स्थान में क्या पाया जाता है, उपास्थि पाया जाता है। हमारे कान में पाया जाता है, नाक में पाया जाता है, कंठ में पाया जाता है, श्वास नली में भी उपस्थित होता है। ठीक है, तो इस तरीके से अलग-अलग भागों में उपास्थि पाया जाता है। तो देखा, अस्थि और उपास्थि में अंतर हम लोगों ने लिख दिया ना, कितना लिख दिया, एक अंतर, दो अंतर, तीन अंतर, आसानी से लिख दिया। हम कान की उपास्थि को मोड़ सकते हैं परंतु हाथ की हड्डी को नहीं। सोचिए ये ऊतक किस प्रकार भिन्न है, बहुत भिन्न है भाई, एक है लचीला, एक लचीला नहीं है। अब आ गया तुम्हारा एरियोलर। अब दो और पढ़ना है, तो एक है एरियोलर संयोजी ऊतक। तो एरियोलर संयोजी ऊतक त्वचा और मांसपेशियों के बीच रक्त नलिका के चारों ओर तथा नसों और अस्थि मज्जा में पाया जाता है। तो यहाँ से क्वेश्चन है कि एरियोलर संयोजी ऊतक कहाँ कहाँ पाया जाता है, तो त्वचा, मांसपेशियों के बीच, रक्त नलिका के चारों ओर तथा, यानी कि ये अंगों के भीतर की खाली जगह जहाँ जहाँ है वहाँ वहाँ यह भरने का उसको काम करेगा। यही यहाँ से क्वेश्चन बनता है, इसका उत्तर कर दीजिएगा। आंतरिक अंगों को सहारा प्रदान करता है और ऊतकों की मरम्मत में भी मदद करता है। अब नया है तुम्हारा वसामय ऊतक। तो हमारे शरीर में वसा कहाँ संचित होता है, तो ये वसामय ऊतक एडिपोज tissue में संचय होता है।
त्वचा के नीचे आंतरिक अंगों के बीच पाया जाता है। तो त्वचा के नीचे और आंतरिक अंगों के बीच में पाया जाता है। इस ऊतक की कोशिकाएं वसा की गोलिकाओं से भरी होती है और इसके कारण इसका रंग भी क्या होता है, पियर पियर पिल्ला होता है। वसा संग्रहित होने के कारण यह उष्मीय कुचालक का कार्य भी करते हैं। ये सारा पॉइंट्स तुम यहाँ लिख सकते हो, यानी कि ये हमारे को गर्मी भी प्रदान करेगा, ठीक है। तो नेक्स्ट है हमारा पेशीय ऊतक। तो यह भी कितने प्रकार का पढ़ना है, तीन प्रकार का। तो यहाँ देख सकते हो पेशीय ऊतक लंबी कोशिकाओं का बना होता है, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, पेशीय फाइबर कहा जाता है। तो यहाँ पर जैसे शुरू में ही हम लोगों ने पढ़ा था कि हमारे शरीर में जो विभिन्न प्रकार की गति, जैसे हृदय की गति हो गया, हाथ पैर के मांसपेशियों की गति हो गया, वह किसके कारण होता है, पेशीय ऊतक के कारण होता है, जो कि खास प्रकार की कोशिकाओं का बना होता है, जिसे पेशीय कोशिका कहते हैं, ठीक है। और इसका स्पेशल नाम है, क्या नाम है, इसे बोलते हैं पेशीय रेशा। पेशीय रेशा यही नाम है इसका, यही याद रखना है, मसल फाइबर। और हम लोगों ने देखा कि यही पेशीय रेशा क्या करता है, इसमें संकुचन होगा, यानी कि इसमें ये सिकुड़ेगा तथा फैलेगा और उससे क्या होता है, गति होता है। यह हमारे शरीर में गति के लिए उत्तरदायी होता है। तो क्वेश्चन ही क्वेश्चन सब याद कर लीजिए। पेशियों में एक विशेष प्रकार का प्रोटीन होता है जिसे सिकुड़ने वाले प्रोटीन कहते हैं, जिसके संकुचन एवं प्रसार से गति होती है। तो ये पेशीय रेशा या पेशीय कोशिकाएं कैसे संकुचित होती हैं, तो इसमें एक विशेष प्रकार का प्रोटीन होता है जिसके संकुचन और प्रसार के कारण हमारा जो गति है वह होता है। कुछ पेशीय की हम इच्छा अनुसार गति, अच्छा ये पेशीय ऊतक हैं वो अलग-अलग प्रकार के होंगे। कुछ ऐसे पेशीय ऊतक हैं जिसको हम लोग इच्छा के अनुसार गति करा सकते हैं। जैसे बताइए, अरे भाई जैसे हाथ का पेशी, पैर का पेशी, इसको आप अपने अनुसार मोड़ सकते हैं। जरा मोड़ के दिखाइए, बिल्कुल ये गति कर सकते हैं आपके मन के अनुसार, इच्छा के अनुसार। लेकिन यदि मैं बोलूँ कि आप अपने हृदय को थोड़ा सा बंद करिए या शुरू करिए या उसके धड़कन को चलाइए रोकिए, कर सकते हैं? नहीं। तो इस प्रकार से कुछ पेशियां हमारे इच्छा अनुसार गति करती हैं, उसे ऐच्छिक पेशी कहते हैं, वॉलंटरी मसल कहते हैं। जैसे और जबकि कुछ पेशियां हैं जो कि हमारे इच्छा अनुसार नहीं मूवमेंट करेंगी, उसे हम लोग कहेंगे अनैच्छिक पेशी, इनवॉलेंट्री मसल। ये दोनों याद रखना।
तो जो ऐच्छिक पेशियां हैं, इन पेशियों को कंकाल पेशी भी कहा जाता है, क्योंकि ये अधिकतर हड्डियों से जुड़ी होती है तथा शारीरिक गति में सहायता सहायक होती हैं। तो इनका दूसरा नाम क्या है? कंकाल पेशी। अब ये क्यों है भाई? क्योंकि ये हमारे शरीर के हड्डियों से जुड़ा रहेगा और शारीरिक गति में क्या करेगा? मदद करेगा। सूक्ष्मदर्शी से देखने पर ये पेशियां हल्के तथा गहरे रंगों में एक के बाद एक रेखाओं या धारियों की तरह प्रतीत होती हैं। इसी कारण इसे रेखित पेशी भी कहते हैं। इसे हम लोग क्या बोलेंगे? रेखित पेशी है। इस तरीके से देखोगे तो dark band, light band, dark band, light band के रूप में ये रहता है, इसीलिए इसको रेखित पेशी कहते हैं। और ये है नंबर वन हमारा जो पेशियों का उदाहरण पढ़ना है, तीन प्रकार की पेशी, उसमें नंबर वन है रेखित पेशी। तो भाई नंबर टू क्या है? दूसरा होता है अरेखित पेशी। तो भाई नंबर तीन कौन है? और नंबर तीन होता है हमारा हृदयक पेशी। तीन तीनों के बारे में ही पढ़ना है। तो अब रेखित पेशी के बारे में चार पांच पॉइंट कर दीजिए। तो रेखित पेशी क्या है? कंकाल पेशी है। ये हमारे शरीर में हड्डियों से जुड़ी रहती हैं, शरीर को गति प्रदान करती हैं, ये ऐच्छिक पेशियां होती हैं। देखा, तीन चार पॉइंट बन गया रेखित पेशी के बारे में। इस ऊतक की लंबी कोश-, कोशिकाएं लंबी बेलनाकार शाखा रहित और बहुनाभिकीय होती हैं। ये देखिए, ये पहला आपका हो गया, यही है रेखित पेशी। ये लंबी होती हैं, ये बहुत सारा इसमें केंद्रक पाया जाता है। ये देखो धारीदार दिख रहा है तुमको, ये धारीदार है, ये डार्क बैंड और लाइट बैंड के रूप में रहती हैं, ठीक है। तो इस तरीके से चार पांच बात तो यहीं पर हो गया। देख लीजिए, ये बेलनाकार होती हैं। बेलनाकार माने बेलन नहीं हो गया, बेलन माने तुम दूसरा बेलन समझ रहे हो, बेलनाकार माने इस तरीके से सिलेंड्रिकल शेप होता है, ठीक है। ये दूसरा प्रकार का बेलना है, वो मारपीट करने वाला बेलना नहीं है। शाखा रहित होता है, इसमें कोई शाखा इस तरीके से नहीं होगा तुम्हारा, ठीक है। बहुनाभीय होती है, यानी कि इसमें नाभि है, नाभि की यानी कि बहुत सारा न्यूक्लियस, यानी कि इसमें बहुत सारा केंद्रक तुमको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो यही सारा बात लिख देना है रेखित पेशी के बारे में। अब दूसरा है तुम्हारा अरेखित पेशी। तो अब देखो, आहार नाल में भोजन का प्रवाह या रक्त नलिका का प्रसार एवं संकुचन जैसी गतियां ऐच्छिक नहीं है। भाई रक्त नली को आप फैला दीजिए, पचका दीजिए, आप कर सकते हैं? बिल्कुल नहीं। आपका जो आहार नली है जिसमें भोजन जा रहा है, थोड़ा सा उसको आगे बढ़ाइए तो अभी देखिए तो बढ़ रहा है, नहीं बढ़ेगा। ये आपके इच्छा पर निर्भर नहीं है। तो इस प्रकार की पेशियों को हम अनैच्छिक पेशी कहते हैं। और ये कौन सा पेशी है? अरेखित पेशी को बताया जा रहा है। इन गतिविधियों को हम स्वयं संचालित नहीं कर सकते, अर्थात हम इन गतियों को इच्छा अनुसार प्रारंभ या बंद नहीं कर सकते। चिकनी पेशियां अथवा अनैच्छिक पेशियां इसकी गति को नियंत्रित करती हैं। तो दूसरा वाला वही हो गया, अरेखित पेशी या चिकनी पेशी, चिकनी पेशी इसी को कहेंगे। और ये कैसा होता है? अनैच्छिक होता है। क्या होता है? अनैच्छिक होता है, अनैच्छिक होता है। देख लो अनैच्छिक, छ इसे लिखना, छ अनैच्छिक, ठीक है। अनैच्छिक हो, अरे यार ये पूरे गलती हो गया कहाँ, अनैच्छिक, अनैच्छिक, ये देखो ऐसे अनैच्छिक लिखना, ये क बीच में लिखा गया था, अनैच्छिक हो गया, ठीक है। पेशियां इस इनकी गति को नियंत्रित करती हैं। अब देखो तो अनैच्छिक पेशियां कहाँ होती हैं? तो आंख की पलक, मूत्रवाहिनी और फेफड़ों की श्वसनी में भी पाया जाता है। कोशिकाएं लंबी और इसकी आखिरी सिरा नुकीला होता है, तर्कु रूपी इस तरीके से तुम्हारा होगा जो भी मैं दिखाने वाला हूँ। ये एक केंद्रीय होती हैं, यानी ये केंद्रक होगा, और अरेखित पेशी भी कहा जाता है, इसी को अरेखित पेशी भी कहा जाता है। तो यदि पॉइंट बनाने लोग तो एक दो तीन चार पाँच छः पॉइंट बन जाएगा। तो थोड़ा सा इसको फिर से देख लो तो छः पॉइंट तुम बना सकते हो। तो यहाँ पर चित्र भी देख सकते हो, ये देखो यही है तुम्हारा, ये देखो किस तरीके से यहाँ पर अरेखित पेशियां हैं जो कि तर्कु रूपी होती हैं, जिसमें एक केंद्रक होता है और ये अनैच्छिक पेशीय होता है। इसमें तो आँख की पलक, मूत्रवाहिनी, फेफड़ों के श्वसनी में भी पाया जाता है। कितना सारा पॉइंट लिख सकते हो। और यहाँ से क्वेश्चन भी आता है, बोल सकता है कि तर्कु रूपी कोशिकाएं या तर्कु रूपी शेप वाला जो पेशी है, ऊतक है, वो कौन सा है? तो इसका उत्तर है, इसका उत्तर है तुम्हारा अरेखित पेशी। वो कैसा होता है? तो अनैच्छिक होता है। यही सब क्वेश्चन में पूछेगा तो कंफ्यूज मत हो जाना। हृदय की पेशियां जीवन भर लयबद्ध होकर प्रसार एवं संकुचन करती रहती हैं। इन अनैच्छिक पेशियों को कार्डिक या हृदयक पेशी भी कहा जाता है। तो इस तरीके से हृदय में पाए जाने वाली पेशियों को हृदय पेशी कहेंगे। अब बताओ ये ऐच्छिक है कि अनैच्छिक है? ऐच्छिक है, ऐच्छिक है, ऐच्छिक है, बुड़बक अनैच्छिक है। आप अपने मन से हृदय को लयबद्ध नहीं कर सकते हैं, तो ये अनैच्छिक पेशी है, समझ गए। इसको अंग्रेजिया में कहते हैं कार्डिक पेशी भी कहते हैं। हृदय की पेशी कोशिकाएं बेलनाकार शाखाओं वाली और एक केंद्रीय होती हैं। तो इसका बेलनाकार होगा, देखो ये बेलनाकार था लेकिन इसमें शाखा नहीं था और साथ में इसमें केंद्रक भी बहुत ज़्यादा था। लेकिन हृदय वाला एक केंद्रक वाला होगा, शाखा वाला होगा, देखो यहाँ शाखा है ना इस तरीके से, और बेलनाकार होगा हृदय पेशी।
ठीक है ना, हृदयक पेशी, देखो हृदयक पेशी यहाँ लिखा हुआ है। अब आ गया हमारा तंत्रिका ऊतक। तो हमारे शरीर में सूचनाओं को एक जगह से दूसरे जगह कौन पहुंचाता है? तंत्रिका ऊतक। जैसे तुम्हारे पैर के नीचे अभी क्या है वो तुम्हें कौन बताएगा? तुम्हारा तंत्रिका ऊतक। तो पैर से तुम्हारे दिमाग तक उस सूचना को ले जाए कि अरे इसके पैरवा के नीचे ये है। तुम्हारे हाथ में भी क्या है? यदि तुम्हारे हाथ में मोबाइल है तो तुम उसको स्पर्श करो, इस स्पर्श को तुम्हारे दिमाग तक उस सूचना को कौन ले जा रहा है? तंत्रिका ऊतक। यदि तुम अभी मोबाइल देख रहे हो तो तुम मोबाइल को यदि देख रहे हो यहाँ पर, तो इस सूचना को दृक् तंत्रिका द्वारा तुम्हारे मस्तिष्क में, तुम्हारे मस्तिष्क में कौन ले जा रहा है? तंत्रिका ऊतक ले जा रहा है। यदि तुम यहाँ पर कुछ बोल रहे हो तो बोलने, बोलने मतलब जब जीभ हिला रहे हो तो जीभ को कौन हिला रहा है? यही तंत्रिका ऊतक यहाँ से हिला रहा है, ठीक है। यदि तुम यहाँ पर कुछ सुन रहे हो तो इस तुम्हारे सुनने से ये कान तक ये तंत्रिका ऊतक जुड़ा हुआ है और मस्तिष्क भी हमारा तंत्रिका ऊतक से ही बना हुआ है। तो ये जो सूचना है कौन पहुंचा रहा है? तंत्रिका ऊतक पहुंचा रहा है। सभी कोशिकाओं में उत्तेजना के अनुकूल प्रतिक्रिया करने की क्षमता होती है। यद्यपि तंत्रिका ऊतक की कोशिकाएं बहुत शीघ्र उत्तेजित होती हैं और इस उत्तेजना को बहुत ही शीघ्र पूरे शरीर में एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचाती हैं। तो इसको अच्छे से पढ़िएगा, क्लास टेन में चैप्टर नंबर सात में ज़्यादा ये समझ में आएगा, क्योंकि यहाँ पर उतना अच्छा समझाया गया नहीं है। एनसीईआरटी हम लोग पढ़ रहे हैं भाई, तो एनसीईआरटी में जो बातें हैं वही तो हम लोग सीखेंगे। देखिए हमारा जो पूरे तंत्रिका तंत्र है वो यही न्यूरॉन से बना हुआ है, या इसको तंत्रिका कोशिका भी कहते हैं। तो यही तंत्रिका कोशिका में इंफॉर्मेशन देख सकते हो इस तरीके से। डेंड्राइट ये क्या करता है? सूचनाओं को लेता है और इस तरीके से एक्सॉन यानी तंत्रिकाक्ष से होता हुआ यहाँ पर लाता है। और यहाँ पर देखोगे कि एक और इस तरीके से तुम्हारा दूसरा यहाँ पर क्या जुड़ा रहेगा? न्यूरॉन जुड़ा रहेगा। तो एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन तक सूचना भेजा भी जाएगा। और यही न्यूरॉन हमारे पूरे शरीर में फैला है, जो सूचनाओं को एक जगह से क्या करेगा? दूसरे जगह ले जाएगा। और हमारा मस्तिष्क, मेरुरज्जु सभी इसी कोशिका से बना हुआ है और यही जो है हमारे पूरे शरीर में भी छाया है। तो हमारे पूरे शरीर में ये क्या करता है? सूचनाओं को एक जगह से दूसरे जगह क्या कर जाता है? ले जाने का कार्य करता है। इसी को कहते हैं न्यूरॉन। और यही न्यूरॉन जो है वह तंत्रिका ऊतक का क्या है? संरचनात्मक तथा क्रियात्मक इकाई है, या इसको तंत्रिका तंत्र का भी संरचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई मानते हैं।
अब इसका थोड़ा सा संरचना देख सकते हैं तो यही है कोशिका का, ये वाला क्या है, कोशिका का है। और ये जो दिख रहा है इसको बोलते हैं डेंड्राइट्स, क्या बोलते हैं, डेंड्राइट्स। और यहाँ से ये जो दिख रहा है इसको बोलते हैं एक्सॉन, क्या बोलते हैं, एक्सॉन। अरे और इसको हिंदी में पढ़ना है, हिंदी में बोलते हैं तंत्रिकाक्ष, क्या बोलते हैं, तंत्रिकाक्ष। और ये जो लास्ट लास्ट दिख रहा है इसको बोलते हैं तंत्रिका का अंतिम छोर। तो कोई भी इंफॉर्मेशन डेंड्राइट के द्वारा लिया जाता है, ये देखो यही है डेंड्राइट जो कि इस सूचना को लेगा और इस सूचना को लेते हुए इस तरीके से आगे की ओर बढ़ाता है। तो ये सारा भाग हो गया किसका, एक तंत्रिका तंत्रिका कोशिका का, या फिर बोल सकते हैं कि एक न्यूरॉन का। तो न्यूरॉन का यदि चित्र बनाने आएगा तो ये कोशिका काय हो गया, ये केंद्रक हो गया, ये डेंड्राइट्स हो गया, ये सब जो डेंड्राइट्स है, ये तंत्रिकाक्ष है, ये तंत्रिकाक्ष का अंतिम छोर है, ये सब चीज़ लिख सकते हो। तो हमारा जो पूरा तंत्रिका तंत्र है इसी न्यूरॉन से मिलकर के बना होता है। अब देखोगे ये जो सूचना यहाँ से जा रहा है इस तरीके से, वो किस रूप में जाता है, तो वह यहाँ इलेक्ट्रिसिटी के रूप में समझ लो जाएगा। यहाँ पर आयन के आयन के आयन के विभिन्न प्रकार के स्थानांतरण के द्वारा, या बोलेंगे आयन के चलने से यहाँ पर एक करंट के जैसा यहाँ पर इंफॉर्मेशन या बोलेंगे सूचना एक जगह से दूसरे जगह जाएगा, ठीक है। और यही तो कारण है कि ये सूचना इतना फास्ट होता है, इतना फास्ट होता है कि यदि अभी तुम खुद देख लो तुम्हारे पैर के नीचे क्या है, तुम्हारे दिमाग को पता है कितना जल्दी गए ये सूचना तुम्हारे पैर से तुम्हारे दिमाग में सोच सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से ये जो संवेदना है, तंत्रिका रेशे से गुजरने वाली संवेदना को तंत्रिका स्पंदन कहते हैं। तंत्रिका का स्पंदन हमें इच्छा अनुसार अपनी पेशियों का गति कराने में सहायता करता है और साथ ही साथ इंफॉर्मेशन को, सूचनाओं को एक जगह से दूसरे जगह पहुंचाता है। और हमारा जो शरीर में ये जो पांच ज्ञानेंद्रियां हैं, उनमें उन उनसे हम लोग क्या करते हैं, सूचनाएं प्राप्त करते हैं। तो पांचों ज्ञानेंद्रियां में यही बिछा हुआ है जो कि सूचनाओं को हमारे मस्तिष्क तक पहुंचाता है। तंत्रिका तथा पेशीय ऊतक का कार्यात्मक संयोजन प्रायः सभी जीवों के मौलिक है। साथ ही यह संयोजन उत्तेजना के अनुसार जंतुओं को गति प्रदान करता है। तो ये बहुत अच्छे से आप क्लास टेंथ में और अच्छे से समझाया जाएगा। तो हमारा जो तंत्रिका तंत्र है उसमें मुख्य रूप से क्या है, मस्तिष्क है, मेरु रज्जु है और साथ ही साथ सभी तंत्रिकाएं शामिल हैं जो कि पूरे शरीर में क्या है, फैली हुई हैं। और ये सब किससे बना है, तंत्रिका ऊतक से बना हुआ है। और ये जो तंत्रिका ऊतक है किससे बना है, तंत्रिका कोशिका या न्यूरॉन से बना हुआ है।
और इस न्यूरॉन को ही तंत्रिका तंत्र का हम लोग संरचनात्मक तथा क्रियात्मक इकाई के नाम से जानते हैं। न्यूरॉन में कोशिकाएं केंद्रक तथा कोशिका द्रव्य साइटोप्लाज्म होते हैं। इससे लंबे पतले बालों जैसी शाखाएं निकलती है जिससे हम लोग डेंड्राइट्स कहते हैं। प्रत्येक न्यूरॉन में इस तरह का एक लंबा प्रवर्ध भी होता है जिसको एक्सॉन या फिर हम लोग क्या कहते हैं, इसको हम लोग तंत्रिकाक्ष के नाम से जानते हैं। और छोटी छोटी शाखाएं को हम लोग डेंड्राइट्स, ये देखो यही डेंड्राइट्स है, इसको डेंड्राइट्स कहते हैं। डेंड्राइट्स से ही सूचनाओं को लेते हैं तथा एक्सॉन में आगे की ओर बढ़ाते हैं। यह तंत्रिका कोशिका शरीर का सबसे लंबा कोशिका होता है और लगभग एक मीटर लंबा तक हो सकता है। बहुत सारे तंत्रिका रेशे संयोजी ऊतक के द्वारा एक साथ मिलकर एक तंत्रिका का निर्माण करते हैं। तो इस तरीके से देख सकते हो, बहुत सारा चीज़ तो तुम्हें समझ में नहीं आया होगा, लेकिन काफ़ी चीज़ें मैंने यहाँ पर तुम्हें समझाने का कोशिश किया है। तो चैप्टरवा हो गयम समाप्तम। तो कैसन लगम जरूर बताइम और यहाँ पर आ, कमेंट बॉक्सवा में आ, कमेंटम कर देम। ओके, तो मैं मिल रहा हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवादम।